So hello everyone, कैसे हो सब लोग? So this is your favourite chemistry educator Nikhil sir, और आज हम लोग स्टार्ट करने वाले जी बहुत जबरदस्त चैप्टर के साथ। तो जल्दी से आ जाओ और जल्दी से अपने फ्रेंड्स को ले आओ, और हाँ भाई हाजिरी लगा दो अपनी, कैसे लाइक करके। तो welcome to unlock NEET, and yes in case you are new, तो यार ये तो फेवरेट निखिल सर हैगे। तो हमने क्या किया हुआ जी, हमने पढ़ाया हुआ करियर पॉइंट कोटा में। Yes, I have taught in Aakash Institute South Extension as well, the premier location. Then I have done my BTech from Delhi Technological University. तो भाई हाँ जी इंजीनियर है गया सी, और हाँ जिसकी बदौलत I have been able to mentor amazing children with amazing amazing ranks. तो बच्चा लोग जल्दी से आ जाओ, हाँ भाई लाइक बढ़ते जाए, जल्दी से बढ़ा दो। तो यस, आप लोगों के कुछ कुछ अनाउंसमेंट है जी हमारे पास, जैसे कि एक शिखर बैच स्टार्ट हो रहा है भाई 2022 वास्ते। तो इसमें Amit sir, Pankaj sir, Girija sir, doctor R K Singh and Monika ma'am पढ़ा रहे हैं। तो अगर आपको इन लोगों से पढ़ना है तो प्लस पे जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लो। करना क्या है भाई, थर्टी जून से स्टार्ट हो रहा है, तो क्या कैसे लेंगे भाई, निक वाईटी लगा के लेंगे। So this is my coupon code, आपको ये लगाते ही टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। Then there is a mission NEET 2022। तो अगर आपको 2022 की गजब तैयारी चाहिए और इन एजुकेटर से पढ़ना है, बहुत बड़े बड़े एजुकेटर्स हैं, तो इनका भी बैच थर्टी जून से स्टार्ट हो रहा है, तो आप इसमें भी आ सकते हो और सब्सक्रिप्शन लेके ही एंट्री कर लो, प्लस ले लो जल्दी से। And then there is Shreshtha batch. Shreshtha batch में कौन है भाई, वैभव सर हैं, तमन्ना मैम हैं, पंकज सर हैं, कौशल सर हैं। ये भी कब स्टार्ट हो रहा है, थर्टी जून को। तो जिन भी एजुकेटर से आपको पढ़ना है, आप उन एजुकेटर्स के you know you can buy subscription first of all, plus ले लो एंड फिर किसी भी एजुकेटर से पढ़ो। Then संजीवनी बैच भी स्टार्ट हो रहा है भाई 2022 एंड 2023 वास्ते। इसमें कौन है भाई, जुलाई 7 से स्टार्ट हो रहा है बैच, जो कि आपको पता है अनअकैडमी नीट के जो एजुकेटर्स है, जो अनअकैडमी नीट यूट्यूब पे पढ़ाते हैं, वो एजुकेटर्स अपना चैनल भी चला रहे हैं साथ में, प्लस पे भी हैं, तो चलो जी इनसे पढ़ लेते हैं। और अभी भी एक लिमिटेड टाइम ऑफर चल रहा है जो कि खत्म कब होगा, थर्टी जून को, जिसमें क्या है, अगर आप अनअकैडमी की आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको घर पे अनअकैडमी के स्टडी नोट्स मिलेंगे, होम डिलीवर्ड एकदम। तो ये अभी मिल रहा है, तो इसमें कर क्या सकते हो यार, कोड अभी भी तुम लगा सकते हो, which is निक वाईटी। तो निक वाईटी लगाते ही तुम्हें टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा हर एक जगह पे। और अगर आपको और ऑफ चाहिए तो यार एक साल की सब्सक्रिप्शन ले लो अभी भी नीट प्लस सीबीएसई की, उसमें क्या मिलेगा अपने को टेन परसेंट रेफरल, मतलब जो मेरा कोड लगाओगे निक वाईटी उससे ऑफ, then fifteen percent off अलग से अभी के टाइम पे, एंड टू मंथ्स एक्स्ट्रा, मतलब एक साल की सब्सक्रिप्शन पे चौदह महीने की सब्सक्रिप्शन मिल रही है। और अगर आप दो साल की लेते हो उसमें और गजब है, उसमें भाई थ्री मंथ्स एक्स्ट्रा है, plus twenty percent off plus ten percent on the referral code. नहीं तो नीट की प्योरली सब्सक्रिप्शन लेनी है तो नीट पे ना ये ऑफर चल रहा है, थ्री मंथ्स के ऊपर एक मंथ एक्स्ट्रा मिल रहा है, ट्वेल्व मंथ्स के ऊपर you are getting two months extra, and two twenty four months that is two years के ऊपर 3 मंथ्स एक्स्ट्रा। तो this is going on right now. Again हर एक जगह पे coupon code that is NICYT लगाते ही you will get 10% off. तो यस, और अगर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन में प्रॉब्लम आ रही है तो अनअकैडमी का financial assistance programme is there to help you. इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। इसकी बदौलत you can get the offers अभी, और बाद में हम धीरे धीरे करके you can pay for it. और अदरवाइज प्लस की सब्सक्रिप्शन लेनी है तो ये पर मंथ कॉस्ट दे रखी है, आप जितने ज्यादा महीनों का लोगे उतना ही सस्ता पड़ेगा। तो एक साल वालों को एटलीस्ट you know जो कि अभी 22 में पेपर देना चाहते हैं वो ये ले सकते हैं, और जो 23 में देना चाहते हैं वो ये वाली ले सकते हैं। अगेन इसमें भी you can use the code which is NICYT। तो कोड यार, कोड आपको फ्री कर रहा है 10%, तो याद से कोड लगाने का, ठीक है। एंड then हाँ, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जी अनअकैडमी कॉम्बैट, जो कि हर संडे एक टेस्ट होता है। तो संडे को टेस्ट देने का 11 बजे टेस्ट होगा। क्या होगा भाई, अपना नॉर्मल नीट लेवल टेस्ट रहता है। अगर आप टॉप 3 में आ गए, देखो पहले एंट्री करनी है। एंट्री कैसे होगी? एंट्री होगी निकवाइटी लगा के। तो निकवाइटी लगाना, एंट्री हो जाएगी, और एंट्री होते ही you will, अगर आप टॉप 3 में आ गए टेस्ट देके, तो you will get up to 100% off on the plus subscription. तो ये है सारे के सारे ऑफर जो अभी चल रहे हैं। तो ये हो गया जी अबाउट अनअकैडमी। अब हम लोग आ जाते हैं अपने लेक्चर के ऊपर। तो जल्दी से आने का है आज, थोड़ा सा हम लोग रखेंगे काइंड ऑफ इंटरेक्टिव session, मजेदार session जिसमें बातें शातें करेंगे। तो हेलो जी अंजलि जी, समझ आ गया कॉम्बैट कैसे लगाने का है? तो यस, समझ आ गया है। तो चलो फिर आज स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग tetrahedral voids के बारे में। तो जैसे कि आप लोगों ने लास्ट क्लास लगाई होगी, कौन सी वाली? octahedral voids वाली। तो हेलो पायल जी, आज टाइम पे पायल, आज लगता नोटिफिकेशन देख लिया आपने ग्रुप पे। तो यस, हम लोग अब पढ़ने वाले हैं tetrahedral voids. So I think tetrahedral voids के बारे में पढ़ने से पहले हमें थोड़ा बहुत वॉइड का एक रिकैप दे देता हूं जिन्होंने लास्ट क्लास नहीं लगाई होगी। तो voids होते हैं जी वेकेंट स्पेसेस। क्या ऐसी वैसी वेकेंट स्पेसेस? ना जी ना, ऐसी वैसी वेकेंट स्पेसेस नहीं। एक ऐसी वेकेंट स्पेस जिस जो, जो बंदा बना रहा है ना, वो वो बंदा है जो खुद एक शेप में बैठा हुआ है। मतलब ऐसे सोचो, आप हो, इधर सामने एक बंदा, इधर एक बंदा, इधर एक बंदा, चार बंदों ने एक घेरा बनाया हुआ है। बीच वाली स्पेस को तब वेकेंट बोल, तब आप वो वॉइड बोलोगे जब सबके सब एक तरीके से बैठे हुए हैं, ऑर्डर में बैठे हुए हैं। तो दिस इज योर वॉइड, जो कि लास्ट क्लास में बहुत डिटेल डिस्कशन हुई थी। सो हेलो स्नेहा जी, कैसे हो भाई? यस सर, तो अभी आप थोड़ा टाइम पे आ रहे हो, बढ़िया जी पायल, बहुत अच्छा है। तो अब क्या करते हैं, तो ऐसे लोगों को वॉइड बोलते हैं। अब उसके बाद तुम लोगों ने कहा था कि वॉइड को भी नामकरण दो, हमने कहा ठीक है जी, कैसे किया नामकरण? यार एक बार हमने octahedral बोला, एक को हमने tetrahedral बोला। किस तरह से बोल रहे हैं यार, जिस शेप में तुम्हारे बंदे हैं ना उस तरह से बोल रहे हैं। तो व्हाट इज द शेप? जैसे मैंने कल हमने octahedral की बात की, octahedral कैसे थे? छह बंदे दो चार स्क्वायर में थे, एक उत्ते एक नीचे, दैट्स octahedral. किसने नाम डिसाइड किया? शेप वालों ने डिसाइड किया। बहुत बढ़िया। tetrahedral कौन करेगा? सेम, अगर आपके एटम्स जो कि tetrahedral शेप में बैठे हुए हैं वो अगर स्पेस क्रिएट करे उसको हम लोग tetrahedral वॉइड बोलेंगे। तो देखते हैं इसका एग्जांपल। तो पहले कहता है it is a vacant space tetrahedrally surrounded by four atoms. पहले ना इसको इमेजिन करते हैं। आप ऐसा सोचो, हमारे पास ना तीन फुटबॉल है, ये एक फुटबॉल है, ये दूसरा फुटबॉल है और ये तीसरा फुटबॉल है। तीन फुटबॉल है यार, इसके बीच में ना मुझे यहाँ पे वेकेंट स्पेस दिख रही है, ठीक है। अगर तीन फुटबॉल आपने ऐसे पास में जोड़े और वेकेंट स्पेस बन गई, एक काम करो, इसके ना ऊपर भी, ये देखो, इसके ऊपर भी एक ऐसे फुटबॉल रखते हैं। तो this is the fourth football which I kept. तो तीन फुटबॉल लिए, तीनों से ट्रायंगल सी शेप आ रही है, एक वेकेंट स्पेस थी, मैंने उसके ऊपर एक और फुटबॉल रख दिया। तो एट दिस मोमेंट मुझे लगता है कि कुछ ऐसा अरेंजमेंट है, नहीं देखना जरा कि एक तो, अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं सारे फुटबॉल्स को ना, इसको हम डार्क कर देते हैं, मैं क्या करता हूं, ये चारों फुटबॉल को थोड़ा छोटा बनाता हूं। तो ये पीछे वाला जो फुटबॉल है इसको ऐसे बना दिया, ठीक है, ये वाले को ऐसे बना दिया, ये वाले को ऐसे बना दिया, एंड इसके जस्ट ऊपर चौथा फुटबॉल है ये वाला, इसको हमने कुछ ऐसा बना दिया, ठीक है। तो इन चार फुटबॉल के I think बीच में एक वेकेंट स्पेस आ रही है ऐसी वाली, ये देखना जरा, यहां पे एक वेकेंट स्पेस आ रही है, and this vacant space is known as your tetrahedral void. तो ये देखो ये कैसी होएगी यार, तीन नीचे वाले तो क्या कर रहे हैं, ये ट्रायंगल बना रहे हैं, देखना कौन सा वाला, ये, ये एंड ये ट्रायंगल बन रहा था। तो ये ट्रायंगल के जस्ट, ये पॉइंट एक्चुअली सेंट्रोइड होता है, ट्रायंगल के सेंट्रोइड के जस्ट ऊपर ना जाके आपका tetrahedral वॉइड प्रेजेंट होता है, उसके भी ऊपर एक और एटम है। तो चार बंदे मिलके हमारा क्या बना रहे हैं, tetrahedral वॉइड बना रहे हैं। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि अच्छा ये इस तरह से होता है, हाँ जी समझ आ गया। अब एक काम करते हैं, अगर आपको लगता है कि this is a tetrahedral void, और यार वो बात हमने बताई थी ना लास्ट क्लास में, जो वॉइड बनाता है, जिसको ये नहीं पता, मैं जो भी नया बंदा है उसको मैं बता देता हूं, वॉइड बनाने वाला, वॉइड बनाने वाला उसको क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं जी होस्ट एटम। एंड जो आपका वॉइड जिसमें जा, वॉइड के ऊपर जाके जो बैठता है, जो वॉइड में एंटर करता है एकदम हीरो बन के, वॉइड में रहने वाला, तो वॉइड पर रहने वाला वो क्या होता है, वो होता है जी ਤੁਹਾਡਾ Yes, guest atom. एक बंदा हमारा होस्ट एटम है, एक बंदा हमारा गेस्ट एटम है। तो दो टाइप के हमारे पास होते हैं एटम्स। वॉइड जो बनाते हैं, जैसे ये पीले वाले क्या कर रहे हैं यार, ये पीले वाले सारे के सारे हमारे voids बना रहे हैं, tetrahedral वॉइड बना रहे हैं। तो पीले वालों को होस्ट बोलेंगे, जो पीले वालों पे रहता है, जो ये व्हाइट जगह पे जाके रह जाए, कल को कोई एटम एंट्री मार जाए, उसको हम लोग गेस्ट बोलते हैं। लास्ट क्लास में गेस्ट एंड होस्ट की हमने पूरी डिटेल डिस्कशन की थी। यस पायल जी बिल्कुल। तो अब एक काम करते हैं, ऐसे वॉइड को, जो ये देखो इस वॉइड को, पीले व्हाइट वाला, यार ये व्हाइट वाला वॉइड जो मेरा है, ये बंदा चार एटम से सिचुएटेड है। देखो एक दो तीन चार, चार लोगों ने सराउंड किया किस तरह से, tetrahedral. ये देखो ये tetrahedral शेप होती है जो भी हमने बनाई है। तो अगर आप इन सबको जोड़ दो ना, तो this is something called tetrahedron. जैसे आपका वो बनता नहीं, पिरामिड क्या बनता है, बिल्कुल यार। तो ये चीज समझ आ गई भाई, स्नेहा जी को आ गई है, अंजलि जी को आ गई है, पायल जी बढ़िया जी एकदम। तो दस दो अंकुर जी ऑल राइट, समझ आ गया सब। तो ये होया हमारा रफ आइडिया कि tetrahedral वॉइड किस टाइप से हमें दिखता है, ये हमें क्लियर हो गया, ठीक है। अब एक काम करते हैं, अगर ये हमें इस टाइप का दिखता है ना, लेट्स डू समथिंग, थोड़ा लेवल अप मारते हैं। अगर ये बात बताओ, चलो ये चीज आप, आप ही लोग मुझे बताओगे, कमेंट करके बताओ, अगर यहां पे हम लोग कोई एटम रख दें गेस्ट वाली पोजीशन पे, इस पोजीशन पे अगर मैं कोई एटम रखता हूं, गेस्ट एटम आके रख, रहता है यहां पे, गेस्ट एटम का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होएगा? तो हेलो भूमि जी, तो tell me what is the coordination number of the guest atom, कितना होएगा ये वाला कोऑर्डिनेशन नंबर? इस पे पोजीशन पे बैठा हुआ एक्स पोजीशन पे, तो क्या होता है अगर एक एटम हमारा tetrahedral वॉइड में प्रेजेंट हो, हमें कोऑर्डिनेशन नंबर बताना है इस बंदे का, तो tell me the coordination number of this position. तो अगर यहां पे आप कोई एटम रखते हो तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो जाएगा उसका, वन होगा, टू होगा, फिफ्टीन होएगा, ट्वेंटी होएगा, क्या होगा? पायल जी कह रही है सर चार होएगा। एंड पायल जी आई थिंक तुसी सही है स्नेहा, स्नेहा जी भी बोल रही हैं चार, बिल्कुल जी चार होएगा। क्यों होएगा चार? क्योंकि इस जगह पे ये इसको टच कर रहा है, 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 तो चार लोगों को टच कर रहे हैं, और जब चार लोगों को टच कर रहे हैं तो yes it is tetrahedral void. So hello जी जगदीश जी कैसे हो? तो पाटिल जी, पाटिल साहब बोल रहे हैं सर चार होएगा, यस तो बिल्कुल फोर होगा। तो ये चीज हमें समझ आ गई है, चलो बढ़िया जी बढ़िया। अब एक काम करते हैं, एक क्यूब में ना यहां पे लेट्स मेक टू क्यूब, हम लोग जो भी voids की बात करते हैं, ये लास्ट क्लास में एक बात हुई थी बात कि voids ना कहां प्रेजेंट होते हैं, ये भी मैं लिख देता हूं, ये आप लोग ना भूल जाते हो। अगर मैं voids की बात करूं ना, तो जो हमारे voids होते हैं दे आर ओनली प्रेजेंट, क्या ये प्रिमिटिव में प्रेजेंट होते हैं? चार टाइप के स्ट्रक्चर्स पढ़े थे हमने, एक था प्रिमिटिव, एक था जी बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक, एक था आपका फेस सेंटर्ड क्यूबिक एंड एक था जी आपका हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग। तो मैंने आपको बताया था कि जो वॉइड होते हैं वो कहां पे होते हैं, वो दो जगह पे प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रिमिटिव में होते हैं वॉइड? बताएंगे भैया आप लोग, क्या हम प्रिमिटिव सेल के अंदर वॉइड को एग्जिस्ट करवा सकते हैं? ठीक है जी, क्वेश्चन कब करवाएंगे अंजलि जी? आज ही क्लास में क्वेश्चन है बहुत सारे, आज क्लास में एंड तक रुकोगे, बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे आज। ये जैसे ये खत्म होएगा फिर हम लोग डेंसिटी करेंगे, डेंसिटी के बाद लगातार ही लगातार क्वेश्चन है, कम से कम 15-20 क्वेश्चन है, आप जब तक बोलोगे तब तक करवाएंगे। ठीक है जी अंजलि जी, तो यस डूल यस बिल्कुल भूमि जी थैंक यू। तो प्रिमिटिव के अंदर मुझे नहीं लगता कि मेरे पास एटम्स प्रेजेंट है, bcc में एटम्स प्रेजेंट है, यहां पे भी यार आपका वॉइड प्रेजेंट नहीं होता, और फेस सेंटर्ड में भी प्रेजेंट होता है एंड एचसीपी में भी प्रेजेंट होता है। तो ये कहां प्रेजेंट होते हैं voids? voids वहां प्रेजेंट होते हैं जहां पे परसेंटेज ज्यादा होती है। तो hello Anushka ji, that is in दोनों में आपके voids आते हैं क्योंकि यहां पे क्लोज जो आपकी पैकिंग फ्रैक्शन होती है वो ज्यादा होती है। तो ये वो जगह है जहां पे क्या है, जहां पे हमारी पैकिंग फ्रैक्शन जो है इट इज मोर, और इन दोनों में पैकिंग फ्रैक्शन क्या होती है, पैकिंग फ्रैक्शन इज लेस. तो जहां पैकिंग फ्रैक्शन ज्यादा होती है वहीं पे voids बनने के चांसेस ज्यादा है। तो ये चीज क्लियर है। अगर ये चीज क्लियर है तो यहां पे क्या करते हैं हम लोग एक एफसीसी बनाते हैं। तो यहां पे ना I am going to make an FCC, आप लोग ध्यान से देखना। एफसीसी में हमने एक चीज देखी, ये एटम्स होते हैं 1 2 3 4 5 6, ठीक है यार एक चीज और 7 8, ये एफसीसी है, ठीक है। यहां पे इसके अलावा कहां कहां एटम्स होते हैं, इसके अलावा आपके 1 2 3 4 5 6 ये एटम्स होते हैं। दीज आर द एटम्स जो हमारे tetrahedral वॉइड में प्रेजेंट होते हैं। अब अगर मुझे एक tetrahedral वॉइड इमेजिन करना है ना कि एफसीसी में कहां पे होता है, तो उसके लिए एक काम करना पड़ेगा। एंड व्हाट इज दैट काम, लुक एट दिस। आपके पास ना मान लो कल को एक इमेजिनरी क्यूब है, so this is an imaginary cube जो मैं बना रहा हूं। ये अब आपको इमेजिन करना है कि अगर हमारे पास एक ऐसा क्यूब है, ठीक है, ये इमेजिनरी क्यूब मैं पहले लिख ही देता हूं ऊपर। So this is what, this is an imaginary cube. तो अगर मैं ऐसे एक क्यूब को इमेजिन करूं, किस तरह से देखना, जिसमें दो एटम्स यहां प्रेजेंट हैं, लेट्स से एक दो, एंड दो एटम्स यहां प्रेजेंट है, एक दो, ये एटम्स प्रेजेंट है, बस यही है और कुछ नहीं है। ऐसा कभी सिमेट्री में या नेचर वेचर में हमने देखा नहीं है, बट यहां पे मैं इमेजिन कर रहा हूं कि इमेजिनरी क्यों ऐसा होता है। आप एक चीज बताना, जब हम लोगों ने वहां पे टेट्राहेड्रन बनाया, अभी अभी हमने वहां पे टेट्राहेड्रन बनाया, हमने कहा कि तीन एलिमेंट्स ऐसे होने चाहिए, एक दो तीन, जो कि किसमें है, जो कि ट्रायंगल बनाए, एंड एक एलिमेंट जस्ट इसके ऊपर हुए। इस टाइप के बंदे को हमने कहा था कि इस अगर ऐसा कुछ बनता है तो इसका जो सेंटर होता है ना, ये वाली पोजीशन, ये पोजीशन, this is tetrahedral void. ये चीज हमने बात की थी, ये अभी अभी की थी। तो इसमें मुझे एक चीज लग रही है, ठीक है जी, हाँ जी हाँ जी, ओनली हिंदी जी, बिल्कुल। Sumaya ji, Sumaya, are you able to understand my language? आपको हिंदी तो हिंदी में बात करेंगे, टेंशन नहीं लेनी। तो यहां पे what I am trying to say is कि आपके पास तीन एलिमेंट ट्रायंगल में होते हैं, उसके जस्ट ऊपर सेंट्रॉइड के ऊपर वॉइड होता है, उसके ऊपर एक और एलिमेंट है, ऐसा होता है। तो इसको ना क्यूब में रिलेट करते हैं, ठीक है जी। नो नो सुमाया जी, हिंदी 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 में बोलेंगे हम, ठीक है। तो यहां पे देखना, क्या मैं ऐसे इमेजिन कर सकता हूं कि यार ये वाला बंदा मेरा ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल, ये दो ट्रायंगल और ये ऐसे ट्रायंगल, तीन एलिमेंट ट्रायंगल के हैं, और जस्ट इसके ऊपर अगर ये पोजीशन बॉडी सेंटर की है तो बॉडी सेंटर के ऊपर ये कौन है, बॉडी सेंटर के ऊपर ये वाला एलिमेंट हमारा फेस सेंटर वाला, दैट इज टॉप वाला एलिमेंट है। ऐसे नहीं इमेजिन करना, एक और तरीके से इमेजिन करवाता हूं, वो ज्यादा बढ़िया तरीका रहेगा। आप एक काम करो, यहां पे ना ये तीन एलिमेंट रहते हैं ट्रायंगल में, तो लेट्स टेक ये तीन एलिमेंट इन अ ट्रायंगल। तो तीन एलिमेंट का ट्रायंगल बनाया, आई थिंक ये तीन एलिमेंट ट्रायंगल में आ गई, ये देखो एक दो तीन, तो तीन एलिमेंट का मैंने ट्रायंगल बनाया। इस क्यूब का जो बॉडी सेंटर है, let's make this the body centre, ये बॉडी सेंटर है क्यूब का, ठीक है। बॉडी सेंटर इसके जस्ट सेंटर पे है, बॉडी सेंटर इसके जस्ट सेंटर पे है, एंड उनके ऊपर कौन है, उनके ऊपर एक चौथा एलिमेंट है, चौथा एटम होएगा। तो आई थिंक ये वाले बंदे भी क्या बना रहे हैं, ये वाले बंदे भी हमारा एक टेट्राहेड्रॉन सा बना रहे हैं, जैसे ये वाला बंदा टेट्राहेड्रॉन बना रहा था, हाँ या ना? ये चीज इमेजिन हो पा रही है भाई ਤੁਹਾਨੂੰ? दसो जी। Hello Shivam ji, I think imagine हो रही है, बहुत बढ़िया। तो मुझे लग रहा है कि अगर मैं ऐसा एक इमेजिनरी क्यूब बनाता हूं तो इस इमेजिनरी क्यूब का जो बॉडी सेंटर है, क्या मैं उसको tetrahedral वॉइड बोल सकता हूं? Can I call it as tetrahedral void और नॉट? ये चीज आप मुझे पहले बताओ कि एक ऐसा इमेजिनरी क्यूब है जिसमें मैंने चार एलिमेंट्स लिए इस तरह से, दो इधर हैं दो इधर हैं। ऐसे क्यूब को मैंने इमेजिन करके देखा कि ये तो इसका बॉडी सेंटर जो होएगा ना, that would be a tetrahedral void. Yes, imagination दिमाग में खुला। तो हमें क्या करना है, हमें कहीं से इस टाइप का क्यूब लेके आना है। इस टाइप का क्यूब हमें कहीं ना कहीं से इंट्रोड्यूस करना है, ये चीज करनी है। तो अगर ये चीज करनी है तो लेट्स डू दैट थिंग। ये हमारे पास, क्या आप लोग इस चीज पे एग्री करते हो मेरे साथ कि ये जो मेरा स्ट्रक्चर है, it is a structure for face centred cubic? क्या इस चीज पे आप लोगों का एग्रीमेंट है मेरे साथ का नहीं है? पहले आप मुझे ये चीज बता दो, एग्री कर रहे हो इस चीज पे कि सर ये वाला जो स्ट्रक्चर आपने बनाया ना, ये एक्चुअली फेस सेंटर्ड क्यूबिक का स्ट्रक्चर है? आई थिंक एग्री कर रहे हैं सब लोग इस पे। इमेजिनेशन चमका, अभी बहुत ज्यादा चमकेगा, देखो अभी मजे आएंगे। अगर आप इस चीज पे एग्री कर रहे हो ना कि ये एफसीसी है, तो मैं आपको एक चीज करते हैं, हम ना इस एफसीसी को बड़ा करके बनाते हैं। लेट्स मेक इमेजिनेट, मतलब बिग व्यू। हमने बोल लिया, क्या बोलते हैं जिसे बड़ा करके देखते हैं, यस, तो उससे देख के हमने इसको बड़ा कर दिया, जूम करके देखा। और अगर जूम करके देख रहे हो तो व्हाट्स व्हाट्स हैपनिंग है, क्या की होएगा? मुझे लगता है कि जब मैं इस क्यूब को इसमें लेके आऊंगा ना तो बहुत बड़ा हो रहा है, तो उसको ना थोड़ा छोटे छोटे तरीकों से पढ़ते हैं। कैसे? मैं ना इस क्यूब को छोटे हिस्सों में डिवाइड करना चाहता हूं। कैसे डिवाइड कर रहा हूं देखना। तो मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे यहां से एक छोटा क्यूब बनाते हैं, ठीक है जी। ये देखना आप, ये छोटा क्यूब आपको इमेजिन हो रहा है, ठीक है जी, यस। तो ये सारी लाइनें बना देते हैं ताकि आपको ना पूरा ही क्यूब ही इमेजिन हो जाए। ये बन गया। क्या आपको ये क्यूब इमेजिन हो रहा है इसमें कि नहीं हो रहा? Are you able to connect this cube और नॉट? ये कौन सा क्यूब बनाया हमने? हमने एक ऐसा क्यूब बनाया जो इसके अंदर प्रेजेंट है। तो what is this? This is the mini cube. इसको हम लोग ना मिनी क्यूब बोलते हैं। समझ आ रहा है? मिनी क्यूब बना दिया। अब ये जो मिनी क्यूब है, पहले आपको मेरे को एक आंसर करना होएगा, ऐसे कितने मिनी क्यूब्स इस बड़े क्यूब में आएंगे? टेल मी, कमेंट करो, how many mini cubes will be present in one big cube? So what do you think? Imagine करके बना के देख लो, या तो दिमाग से इमेजिन करके देख लो या बना के देख लो। टेल मी क्या लगता है अभी पायल जी, कितने मिनी क्यूब ऐसे बन जाएंगे हमारे इसके अंदर? यहां पे इस लाइन को टेढ़ा कर दिया हमने, थोड़ी प्यारी सी लाइन बनाते हैं जी। यस, तो ये बन गई। तो बताओ भाई, how many mini cubes do you think will be available here? चार बोल रहे हैं शिवम जी, अंजलि जी चार बोल रही हैं, अवंतिका भी चार बोल रही हैं। अवंतिका एक बार इमेजिन करो यार, आपके पास ऐसा एक क्यूब इधर होएगा, दो हो गए, I think एक ये है, एक इधर होएगा, यार दो ही इसके पीछे होंगे, मानते हो इस चीज को? एक इधर एक इधर, दो, दो पीछे, जैसे इसके पीछे एक उसके पीछे एक, तो I think यहां पे इसके पीछे वाला तीन हो जाएगा एंड उसके पीछे वाला चार हो जाएगा। और जैसे चार हमने नीचे बनाए वैसे चार उसके ऊपर भी तो होंगे। एग्री कर रहे हो तो नहीं कर रहे इस बात पे? यस बिल्कुल, हमारे पास आठ मिनी क्यूब्स होंगे। तो ये आठ मिनी क्यूब्स को ना दिमाग में देख लो, इमेजिन करो, क्या पहले रिलेट कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे? अगर रिलेट हो रहे हैं तभी सेंस बनता है आगे बढ़ने का, नहीं तो बनता नहीं है। ठीक है जी, तो एट हो गया। सुनीता जी कह रही है सर एट हो गया। यस, अंजलि जी भी एट, स्नेहा जी भी एट, अब शिवम का भी एट आ गया, बहुत बढ़िया। तो हम ऐसे मिनी क्यूब ना इसके अंदर आठ बना सकते हैं। तो मैं लिख देता हूं, one big cube it is equivalent to eight mini cubes. तो ये चीज हमने अभी अभी लिख ली, चलो बढ़िया। तो एक बड़ा क्यूब आठ मिनी क्यूब्स के बराबर है। अब क्या करते हैं, अब एक एक करके हमें ये वाले एलिमेंट्स को इसके ऊपर ना डेकोरेट करना है। तो let's do it one by one. Yes Shivam ji बिल्कुल जी। क्या करो, सबसे पहले ना तुम ये कॉर्नर वाला एटम पकड़ो। ये देखो हम ये वाला एटम रख रहे हैं, जो जो एटम रख रहे हैं वो मैं यहां पे रखता हूं। तो एक एलिमेंट मेरा ये हो गया, ठीक है जी। अब और बताओ यार, इसके अंदर I think ये वाला एलिमेंट रहेगा, ये देखना, ये जो सामने वाले फेस का ये वाला एलिमेंट, I think ये सामने वाले फेस के यहां पे आएगा। अगर किसी को किसी भी एलिमेंट में दिक्कत है ना, मैं नंबरिंग कर देता हूं, आप बताना सर ये पहला इमेजिन नहीं हो रहा। तो ये हो गया नंबर वन, ये एलिमेंट हमने नंबर टू लिया है, ठीक है। और कौन सा डेकोरेट करते हैं, और हम लोग इसको करते हैं, ये देखो ये नंबर थ्री जो ये पीले वाला है, ये पीले वाला कहां पे आ रहा है, ये पीले वाला मुझे लगता है यहां पे आ रहा है। कौन सा वाला है, ये वाला। एंड I think ये नंबर चार जो है ना, ये वाला कौन सा जो इधर आ रहा है, इसको अलग कलर से बनाते हैं नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे।
यहां पे कौन सा बनेगा, यहां पे आपका ये बनेगा। कौन सा ये? ये है भाई आपका ये वाला एलिमेंट, तो इसको बना देते हैं पीले रंग में। I think ये एलिमेंट हो गया। तो यही एलिमेंट आ रहे हैं इस मिनी क्यूब के अंदर। हेलो शवाज जी, ब्राउन मुंडे इन द टाउन्स, यस। तो ये चार एलिमेंट अगर इसके, मतलब मेरे को लगता है बस यही चार एटम है। अगर तुम में से किसी को लगता है इस चार के अलावा भी कोई एलिमेंट है, आप मुझे अभी रोक सकते हो। दो वाला नहीं हो रहा पायल जी, कोई गल नहीं। ये देखो पायल जी, दो वाला एलिमेंट पता कौन सा है? ये जो मैं फेज बनाता हूं, देखना जरा, ये आपका फ्रंट फेज है, ठीक है। ये फ्रंट फेज के जो सेंटर पे एलिमेंट है, ये एलिमेंट एकदम सेंटर पे है फ्रंट फेज के, ये चीज इमेजिन हो रही है। ऐसे ही ये मेरा फ्रंट फेज था, फ्रंट फेज के सेंटर एलिमेंट है ये। अब इमेजिन हो रहा है पायल, बताओ जरा। ठीक है जी, माजामा जी, शवाज जी कैसे हो भाई, बढ़िया कदम। तो मेरे को लग रहा है कि इसके ऊपर, इस मिनी क्यूब के ऊपर सिर्फ चार एलिमेंट्स ही आ सकते हैं और वो मेरे ये एलिमेंट्स हैं। अब हुआ इमेजिन पायल, बताओ यार, अब क्लियर है? पीसी ठीक हो गया, मुबारक बात शवाज जी, अब आप लेक्चर देख सकते हो प्यार से। तो यस, तो अब क्या करेंगे, अब मैं अगर किसी को अभी भी डाउट है वो कनेक्ट करो, क्या इसके अलावा कोई एलिमेंट है? मैं आपको पोजीशंस दिखाता हूं कौन सी कौन सी पोजीशन है। अगर आप ये पोजीशन बोलोगे ना, ये पोजीशन इस क्यूब के में ये वाली है, क्या इस पोजीशन पे कोई एटम है? मुझे नहीं लगता। और देखते हैं, ये वाली पोजीशन, ये पोजीशन होगी इस क्यूब में ये वाली, क्या यहां पे कोई एलिमेंट है? यहां पे नहीं है। इस वाली को पकड़ते हैं, इस क्यूब में क्या इस लाइन के सेंटर पे कोई एलिमेंट है? मुझे नहीं लगता कोई एलिमेंट है। तो ऐसे आप सारे पोजीशंस वेरीफाई करना, इसके अलावा कोई भी एलिमेंट प्रेजेंट नहीं होएगा। ठीक है जी, सत श्री अकाल जी, यीशु जी कैसे हो भाई आप? तो यस मलेश जी हेलो, कैसे हो? नहीं सर वो तो आपने आगे वाले कॉर्नर पर होगा ना, बिल्कुल। तो I think आप रिलेट कर रहे हो सारे बंदे। अगर ये बंदे सारे रिलेट कर रहे हो तो अब देखो इस मिनी क्यूब में बस चार एलिमेंट्स हैं, चार एटम्स हैं। कौन कौन से हैं? जो मैंने बनाए हुए हैं। और ये मिनी क्यूब के जो एटम्स हैं और जो हमने यहां पे बनाया है, क्या ये दोनों बराबर नहीं है? क्या ये दोनों सेम नहीं है? ये देखना, एक एलिमेंट यहां पे है, एक एलिमेंट यहां पे है, एक इधर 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 है। तो I think जो मैंने ये वाला सेटअप बनाया और जो ये सेटअप हमने क्रिएट किया, ये एकदम सेम है।
इस बात पे एग्री कर रहे हो कि नहीं कर रहे? एकदम चंगे हैं, बहुत बढ़िया। सर आपकी पोजीशन पर एटम होगा ना पर, ठीक है जी, यस। तो ये दोनों अगर सेम है ना, तो इस मिनी क्यूब का जो बॉडी सेंटर होएगा, ये position, let's say this position, ये जो बॉडी सेंटर होएगा ना इस मिनी क्यूब का, वो बॉडी सेंटर क्या हो जाएगा? ये बॉडी सेंटर मुझे लग रहा है it would be a tetrahedral void. हाँ या ना, आप बताएंगे। क्या इस मिनी क्यूब का जो बॉडी सेंटर है वो एक tetrahedral वॉइड को कॉन्स्टिट्यूट करता है कि नहीं करता? यस, हेलो मलेश जी, करता है? बताइए भैया, आप ही बताइए। लगता है आपको सेम तो है ही है, बट करता है कि कनेक्ट नहीं करता? मलेश जी, आर जी, बहुत सारे हाई पेज दिए। तो अगर आपको ये चीजें लगता है, ठीक है, तो what I feel is कि ऐसे मिनी क्यूब्स, जितने भी मिनी क्यूब्स ऐसे आप बनाते हो, हर एक मिनी क्यूब का जो बॉडी सेंटर होएगा ना, it would be a tetrahedral void. अब क्वेश्चन ये है कि एक बड़े क्यूब के अंदर कितने tetrahedral voids प्रेजेंट है, ये है क्वेश्चन। तो बताओ भाई, what do you feel? Meanwhile Shahbaz ji कह रहे हैं सर एक बार फिर से, एक बार मैं रिवाइज भी करवा देता हूं यार, don't worry about it. Vaibhav ji बस बढ़िया समझ आ रहे हैं। तो शहबाज जी अभी मैं बताता हूं, अभी मैं पूरा रिवाइज करवाऊंगा, don't worry. अभी जो लोगों ने ये पूरा सुन लिया है उन लोगों से क्वेश्चन ये है कि ऐसे कितने क्यूब्स हम बड़े वाले में देख सकते हैं, how many mini cubes are available in this one big cube. और वो चीज अभी अभी हमने लिखी थी ऊपर, भाई एक बड़े क्यूब के अंदर आठ मिनी क्यूब्स हैं और हर एक मिनी क्यूब का जो बॉडी सेंटर है it is a tetrahedral void. तो यार यहां से एक चीज समझ आ रही है, अगर मैं आपसे ये चीज पूछूं कि टोटल कितने tetrahedral voids इस अरेंजमेंट में प्रेजेंट हैं, तो आपको क्या लगता है? मलेश जी बिल्कुल सही, वंतिका जी बिल्कुल सही, यस, अनिमेश का भी सही है, तो सबका सही है। That is total number of tetrahedral voids अगर आप पूछोगे तो ये हो जाएंगे भाई एट। तो this is very important, total number of tetrahedral voids, तो ये हो रहे हैं भाई हमारे eight, and this is very important. क्या ये आठ voids आपको इमेजिन हो रहे हैं? तो ये किसमें है? ये भाई हम लोग बात कर रहे हैं इन एफसीसी। स्टार्टिंग से हम लोग एफसीसी सेल लेके चल रहे हैं। तो फेस सेंटर्ड क्यूबिक के अंदर हमारे पास आठ tetrahedral voids हो जाते हैं। आठ से ज्यादा नहीं होएगा शहबाज, कभी नहीं होएगा। तो ये चीज अब समझ आ रही है ਤੁਹਾਨੂੰ? यस, बिल्कुल। तो आई थिंक ये चीज अब समझ आ रही है, तो हम लोग यहीं से कंटिन्यू करेंगे, आगे बढ़े फिर। तो एक बात बताओ यार, यहां पे लिखा भी है इफ द एटम्स, वही चीज जो मैंने आपको बताई, ठीक है जी, अगर हम लोग एटम्स ऑल्टरनेट कॉर्नर्स पे प्लेस करते हैं तो बॉडी सेंटर क्या बन जाता है, एक tetrahedral वॉइड बन जाता है। कैसे बन जाता है, जो चीज आपको दिखाई है यहां पे, वही तो चीज की है। यहां पे क्या किया था भाई, एटम्स को आपने ऑपोजिट कॉर्नर्स पे प्लेस किया था, ठीक है, किया था कि नहीं किया था बताइए। ऑपोजिट कॉर्नर्स पे था, एक इधर था एक इधर था, तो अगर ऑपोजिट कॉर्नर्स पे प्लेस था तो मुझे लगता है एट दिस मोमेंट हमारे जो एटम्स, इसका जो बॉडी सेंटर था दैट इज अ tetrahedral void. हाँ जी, हेलो जी, बिल्कुल जी बिल्कुल, हेलो ट्विंकल जी। तो आप वही चीज यहां पे हमने लिख भी दी है, तो वही चीज यहां पे लिख दी है, दैट इज ये वाली गल। आगे कहता है the body centre of the smaller cube is tetrahedrally surrounded by the atoms, वही वाली बात यार, अब बिल्कुल खत्म हो गया। अब एक काम करते हैं, यहां पे आप मुझे एक चीज बताओगे, total number of tetrahedral voids कितने आए हमारे पास, उत्तरी येलो में लेते हैं, तो total number of tetrahedral voids पर एफसीसी, एक एफसीसी के अंदर कितने आ रहे हैं, कितने tetrahedral voids आ रहे थे भाई, अभी अभी आपने बताया था, ठीक है जी। ओके सो हेलो मालेशी, यस, अच्छा आप बोल रहे हो एसएसएलसी स्टूडेंट है कर्नाटका, ओके ओके ओके, तो आठ आ रहे थे, तो यहां पे आठ आ रहे थे। आप मुझे एक बात बताओ, एफसीसी का रैंक क्या होता है? So what is rank of face centred cubic, क्या होता है भाई एफसीसी का रैंक? ठीक है जी, tell me what is the rank of FCC, बताएंगे कि नहीं बताएंगे? रैंक ऑफ एफसीसी की होती है, यहां पे आ रहा है भाई आठ आ रहा है, सूरज अंजलि का भी आठ आ रहा है, चार आ रहा है, मलेश जी वन कह रहे हैं। नहीं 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 नहीं, एफसीसी का रैंक होता है जी ਤੁਹਾਡਾ चार। तो एक एफसीसी का रैंक चार होता है, जिसको ये नहीं पता वो एक बार एफसीसी वाला लेक्चर लगाएगा, ठीक है, फेस सेंटर क्यूबिक वाला।
ये चीज क्लियर है? अगर ये चीज आपको क्लियर है ना, तो हमें यहां से मैं एक चीज बोल सकता हूं कि यार total number of tetrahedral voids, total number of tetrahedral voids, यार ये सिंपली आप देख रहे हो, it would be equal to 2 times rank of FCC. बोल सकता हूं कि नहीं बोल सकता? बताइए आप, क्या ये चीज मैं बोल सकता हूं कि नहीं बोल सकता? Do tell me. 8 आ रहे हैं, 4 आ रहे हैं, मतलब ये चीज क्यों होता है, क्यों का reason you will get from a lecture name face centred cubic, जहां पे मैंने इसका एग्जैक्ट रीजन आपको दिया है। यस, तो अगर ये चीज आपको समझ आ गया है तो ये वाला फंडा ना हम हमेशा लगा सकते हैं। This is a logic जो हम लोग हर जगह यूज करेंगे। तो चाहे आपका वो फेस सेंटर्ड क्यूबिक होए, चाहे आपका वो एचसीपी होए, ठीक है जी। तो यस, अगर आप पिछला लेक्चर देखोगे तो ज्यादा अच्छे से समझ पाओगे, बीच में आओगे तो कैसे समझ पाओगे। तो ये चीज समझ आ गई है, बहुत बढ़िया। तो ये आपको हर जगह लगाना है, जैसे अभी आपने देखा कि रैंक ऑफ एफसीसी 4 आ रहा है, 4 इंटू 2 करोगे तो 8 बन जाएगा। अब हमें ना नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इससे कि आप ये बताओ कि आपके पास, आपके पास कितने, मतलब कैसा एटम हो जो tetrahedral वॉइड में आके बैठ सकता है। This is the next question, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैसे करेंगे हम इसको? तो उसके लिए what we have to do is we have to find the limiting radius ratio of a tetrahedral void. अब ये चीज हमें ढूंढनी है, ये रेशियो कितना आता है। तो let's find this ratio now. कैसे ढूंढेंगे? या फिर वही वाली गल, आप ना क्या करो, आप एक बड़ा सा क्यूब बनाओ। Let's make बड़ा सा क्यूब। ये क्यूब है हमारे पास, हमें पता है कि कहां पे आ रहा है एटम। एक एटम हमारे पास यहां प्रेजेंट होता है, ठीक है। एक हमारे पास एटम फेस सेंटर पे होता है, एक I think atom इस टाइप से रहता है, और हमारा गेस्ट एटम कहां आएगा? गेस्ट एटम को ना आप यहां पे रख दो, ये हमारा गेस्ट एटम है छोटू सा, ठीक है। और ऐसे ही हमारे एटम्स कहां कहां प्रेजेंट होते हैं, मैं सारे एटम्स बना देता हूं, फिर एक एक करके रब कर दूंगा। पहले कॉर्नर के एटम बनाते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये बन गए। These are the corner atoms. फिर आएंगे 1 2 3 4 5 6, ये एटम्स बन गए हमारे। तो टोटल हमारे पास these are the total atoms जो एक एफसीसी में प्रेजेंट होते हैं। So hello Bhaskar ji, good evening ji, good evening. तो ये एटम्स प्रेजेंट है हमारे पास, और अगर ये एटम्स हैं हमारे पास तो do one thing, आपके पास मैं ना इसमें से वो एटम्स निकाल देता हूं जिसकी अभी मुझे जरूरत नहीं है, तो मैं वो एटम्स मिटा देता हूं। तो मुझे इनकी जरूरत नहीं है अभी, तो ये एटम्स मिटा दिए, मिटा दिए, मिटा दिए, मिटा दिए। यस, इसकी भी जरूरत नहीं है, ठीक है, इनकी भी वैसे जरूरत नहीं है बट ठीक है, मिटा दिए। चलो अब क्या किया इसमें, इसमें हमने ना एक पोजीशन मैंने लेट से मार्क कर दी, this is the position of your body centre, ये बॉडी सेंटर है। और हमारा जो एटम आने वाला गेस्ट वाला वो कहां आएगा, वो यहां पे आएगा, जो कि मिनी क्यूब के बॉडी सेंटर पे प्रेजेंट होता है। कैसे देखो, जो अभी हमने स्ट्रक्चर बनाया था उसमें मैं आपको दिखाता हूं मैं कौन सी पोजीशन बोल रहा हूं। ये है, हम लोग क्या करते हैं इस स्ट्रक्चर में, what I am trying to do is, ये मिनी क्यूब का, ये आप यहीं से निकाल लेते हैं। चलो इस पोजीशन को बोलते हैं ए, ठीक है जी, इस पोजीशन को बोलते हैं जी बी। तो ए और बी पोजीशन है। लेट्स डू वन थिंग, हम इनको कनेक्ट करते हैं। तो ये ए पोजीशन को बी पोजीशन से आपने कनेक्ट किया, तो ए बी जो टोटल लेंथ होती है पूरी ए बी, वो कितनी होती है, वो रूट थ्री ए होती है कि नहीं होती? यस, रूट थ्री ए होती है। तो ये ए से लेके बी तक रूट थ्री लेंथ है, रूट थ्री ए, यस। उस रूट थ्री का अगर मैं इस पॉइंट को, जो सेंटर पॉइंट है, इस सेंटर पॉइंट को सी बोलो, तो आप मुझे ये बताओ अगर A B length root three A है तो एसी लेंथ कितनी हो जाएगी, रूट थ्री के मल्टीपल्स में आएगी कुछ, ये अब आपको बताना है। टोटल लेंथ ए से बी तक total length is root three A, क्योंकि वो बॉडी डायगोनल है। तो ए से सी कितना हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू हो जाएगा, मानते हो कि नहीं मानते, रूट थ्री ए बाई टू। तो एसी लेंथ जो है this is root three A by two. बहुत बढ़िया। अब क्या करो, अब इस पॉइंट को डी बोलो। अब AD is half of AC, तो अगर मेरी एबी लेंथ जो है, AB length is root three A, AC जो था उसका आधा था, तो ये root three A by two हो गया। यस, एडी उसका भी आधा है, तो एडी कितना हो जाएगा, AD root three A by four हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? आपको पहले मुझे ये बात बतानी है। सो हेलो अबीला ji, yes, is it clear और नॉट? टोटल ए बी होती है रूट थ्री ए, उसका आधा किया root three A by two, उसका भी आधा किया root three A by four. और ये जो लेंथ है ना एडी, यही अब अपने डायग्राम में हम लोग बनाने वाले हैं। ये देखो जी, यहां पे मैं वही लेंथ बना रहा हूं, यहां पे जो हमने बनाया डायग्राम में, ये देखो यहां पे जो ये लेंथ आ रही है, ये बॉडी सेंटर था, तो ये आपका पॉइंट ए है, ये आपका पॉइंट बी है। तो हमने एक चीज देखी थी कि ए बी लेंथ कितनी हो जाएगी, A B is root three A. Yes, ये पॉइंट सी था, तो AC is root three A by two. Yes, और ये पॉइंट अब यहां पे जो ये, ये इसको ऐसे मार्क कर देता हूं, ये पॉइंट डी आ गया, तो टोटल लेंथ जो एडी आ जाएगी वो आ जाएगी root three A by four. तो ये हमने यहां तक बना लिया।
इसमें किसी को दिक्कत है अभी रोक दो मुझे। तो this is root three A by four. अगर ये root three A by four है तो इसका रेडियस बोलते हैं जी हम लोग, इसका रेडियस गेस्ट एटम है तो इसका रेडियस हो जाएगा जी आर जी, और ये होस्ट है इसका रेडियस हो जाएगा जी आर एच। तो हम एक चीज बोल सकता हूं क्या मैं कि आपका R G plus R H यार ये होना चाहिए root three A upon four. क्या ये चीज हम बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? किसी को इस चीज से प्रॉब्लम है वो मुझे रोक सकता है कि सर आपने ये कैसे लिख दिया। ये मैंने ऐसे लिखा कि इस रेडियस, इसका जो ये है एटम, इसका रेडियस आर एच है, ये वाला एटम इसका आर जी है, और जो ये एडी लेंथ है, ये एडी लेंथ मैंने बनाई यहाँ पे, ठीक है, एडी लेंथ, ये एडी लेंथ है, एडी लेंथ टोटल है ये ऐसे, या एक्चुअल में क्या हो रहा है, अगर आप एडी की बात करोगे ना, ये अगर पॉइंट आपका ए है, ये पॉइंट डी है, तो यहाँ पे आपका एक एटम होस्ट एटम ऐसा है जिसका रेडियस अभी अभी हमने बोला आर एच है, और आपका जो गेस्ट एटम है जो कि आपने ब्लू रंग में बनाया लेट से, ये आ गया, इसका रेडियस कितना है, इसका रेडियस है आपका आर जी, और टोटल लेंथ एडी कितनी है, एडी लेंथ है root three A by four, तो R G plus R H is equal to root three A by four. I think यहां तक क्लियर हो गया, यस। और अगर यहां तक क्लियर हो गया है तो इसको बोलेंगे हम लोग equation number one. So this is what, this is your equation number one. इसको हम लोग बोलते हैं इसकी नॉर्मल असेंशियल कंडीशन। तो this is the essential condition. ये लास्ट क्लास में बताया था असेंशियल कंडीशन क्या होती है एंड लिमिटिंग कंडीशन क्या होती है। तो ये हमारी असेंशियल कंडीशन है। क्या कंडीशन है कि गेस्ट और होस्ट का कांटेक्ट हो रहा है। यहां पे क्या बोलेंगे हम लोग, गेस्ट होस्ट कांटेक्ट। जब गेस्ट और होस्ट का कांटेक्ट हो उसको हम लोग असेंशियल कंडीशन बोलते हैं। और एक होती है जी लिमिटिंग कंडीशन, ठीक है जी। पायल जी सोल्यूशन की क्लास अब जैसे अब चैप्टर स्टार्ट हो गया है ये वाला, इसको चैप्टर को खत्म करेंगे, then हम लोग सॉल्यूशंस को स्टार्ट करेंगे, ठीक है जी। तो guest host contact is my essential condition. Next होती है जी limiting condition, and limiting condition के लिए what we have, हम लोग ना इन होस्ट का कॉन्टेक्ट करवाते हैं। और होस्ट कौन कौन से हमारे, यार होस्ट आपके फेस सेंटर वाला एटम है, तो अगर ये एक पॉइंट एटम है, यहां पे मैं बना देता हूं फिर से इसको, यहां पे एक एटम है, यहां पे एक एटम है, ये लेंथ जी आपकी जो होती है ये कहां पे है, ये भी होस्ट है और ये भी होस्ट है, एंड ये एक दूसरे को फेस के थ्रू मिल रहे हैं। जैसे ये होस्ट है, एक होस्ट यहां, एक होस्ट यहां, तो इनके बीच में लेंथ कितनी हो जाएगी, इनके बीच की लेंथ मैं बोल सकता हूं यार ये रूट टू ए टोटल होती है फेस की divided by two, which is what, which is A by root two.
तो मेरे जो दो होस्ट एटम है उनके बीच में कांटेक्ट जो है ना वो root A by root two पे हो रहा है। मलेश जी ऑर्गेनिक जो चल रहा है वो ऐप पे चल रहा है, अनअकैडमी के ऐप पे। I am already started the topic, 11 पूरा हो चुका है ऑर्गेनिक में। ट्वेल्थ में हम लोग अल्काइल हैलाइड स्टार्ट किए हुए हैं, अभी दो लेक्चर हो गए हैं, कल उसका थर्ड लेक्चर होगा। कब होती है ये क्लास? ये क्लास रात को साढ़े नौ से दस बजे के बीच में होती है, एक घंटे की क्लास होती है। Do connect there with us, ठीक है जी, ऑल राइट। चलो तो अब ये चीज अगर आपको समझ आ गई तो क्या यहां से मैं ये लिख सकता हूं कि यार टू आर एच क्या हो जाएगा, ए बाय रूट टू हो जाएगा। And this is known as your what, इसको इक्वेशन नंबर टू बोल दो, इसको हम लोग बोलते हैं जी लिमिटिंग कंडीशन। तो ये आपकी लिमिटिंग कंडीशन कहलाई जाएगी। तो एक हो गई हमारी असेंशियल कंडीशन, एक हो गई हमारी लिमिटिंग कंडीशन, दोनों कंडीशन हमारे पास आ गई। और एक बार अगर ये कंडीशंस आपके पास आ गई है, अब टेंशन खत्म। अब हम लोग क्या करेंगे, यहां से ए को रिप्लेस कर दो एक जगह से, ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा two root two R H. A को उठा के यहां पे रख दो, तो यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे आपके पास आ रहा है R G plus R H is equal to कितना था, root three by four A, तो root three upon four A था, ए को हम लोग रख देंगे two root two R H, तो two root two R H. तो यहां से क्या हो जाएगा, ये जाएगा भाई टू पे, तो ये कितना आ रहा है भाई, ये आ रहा है जी रूट थ्री बाय टू। देख लेना एक बार calculation, R H is equal to R G plus R H. तो यहां से आर जी हो जाएगा root three by two minus one times R H, और यहां से जब आप R G upon R H निकालोगे, ये वैल्यू आती है भाई zero point two two five, और इसको हम लोग बोलते हैं जी limiting radius ratio. So this is your limiting radius ratio. किसके लिए? Four tetrahedral void, four tetrahedral void. Yes और नो, होया क्लियर ये? ठीक है जी। इस पर क्वेश्चन कैसे बनते हैं, अभी क्वेश्चन भी करेंगे Anjali ji, don't worry. Question generally पहले तो इसके ऊपर ही आता है, इस वैल्यू के ऊपर ज्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं कि what is the limiting radius ratio of tetrahedral void. या तो आप इसको रट्टा मार लो पहली कल, या आप समझ लो जो कि मैं आपको समझा रहा हूं। ठीक है जी, ये चीज क्लियर हो रही है, पक्की गल? ठीक है, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसकी याद है कितनी की थी octahedral की, लास्ट क्लास में हमने निकाली भी थी, that is limiting radius ratio for octahedral void. कितनी आ रही थी ये वैल्यू, ये इंपॉर्टेंट है, ये वैल्यू आ रही थी 0.414, ठीक है। और अगर हमने ये भी हमने दूसरी वैल्यू निकाली, limiting radius ratio for tetrahedral void, कितनी आ रही है ये वैल्यू? ये वैल्यू आ रही है भाई आपकी 0.225। तो ये वैल्यू हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं, रिमेंबर दिस वैल्यू, ठीक है जी। लिमिटिंग रेडियस रेशियो, बिल्कुल प्रीतम जी, ये वैल्यू को हम लोग दिमाग में रखेंगे। इधर मैं लिख देता हूं जी CTM, do keep to your memory, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया है तो याद रखेंगे। इसके ऊपर ना एक और टाइप का भी क्वेश्चन आता है, वो भी यहां पे मैं डिस्कस कर देता हूं, ठीक है। कि आपके पास, ये स्पेशली अंजलि जी आपके लिए, हमें क्वेश्चन ये आता है, आपको ना क्वेश्चन में इस तरह से वैल्यू दे देता है। मैं एक क्वेश्चन बना देता हूं। तो क्वेश्चन इज, हमारे पास लेट से एक कैटायन है, so radius of cation, R cation लिख देता हूं, radius of cation is let say zero point, या रैंडम वैल्यू ले लेते हैं कोई भी, मान लो इट्स 200 पिकोमीटर, ठीक है। 200 पिकोमीटर हमारा कैटायन का रेडियस है, बहुत बढ़िया। एक हम लोग ले लेते हैं रेडियस ऑफ एनायन, ये हमें दे रखा है उसने 500 पिकोमीटर, ठीक है। क्वेश्चन आता है कि in what type of void, in what type of void will cation reside, ये क्वेश्चन है। तो ट्राई दिस क्वेश्चन आउट कि आपका जो कैटायन है वो किस टाइप के वॉइड में जाके बैठेगा। अब इस टाइप के, ये दूसरे टाइप का क्वेश्चन है जो वॉइड से आता है। तीन हो गए वैसे, इनफैक्ट हमने तीन टाइप के क्वेश्चन कर लिए। पहला टाइप का क्या आता है? पहला टाइप आता है जी कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है tetrahedral voids का, वो आपने आंसर कर लिया। Second type is limiting radius ratio क्या है, वो आपने आंसर कर लिया। थर्ड इस टाइप का भी क्वेश्चन आता है। अब इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे हैंडल करें, जहां पे हमें रेडियस ऑफ कैटायन दिया है, रेडियस ऑफ एनायन दिया है और पूछ रहा है भाई कहां पे बैठेगा जाके जी आपका कैटायन, तो कैसे करेंगे भाई इस टाइप के क्वेश्चन को आंसर? क्या विचार है इसके बारे में ਤੁਹਾਡੇ, बताएंगे भाई शहबाज जी हमें आप, क्या लगता है? ओ भाई इस टाइप के क्वेश्चन में ना सिंपली वो एक गल पूछता है तुमसे, मैं तुम्हें बताता हूं। आपने अभी अभी एक चीज लिखी, लिमिटिंग रेडियस रेशियो octahedral में इतना है, लिमिटिंग रेडियस रेशियो tetrahedral में इतना है। तो अगर कोई भी कैटायन को एक वॉइड के अंदर आना है ना, तो उसके लिए tetrahedral के लिए रेंज बताता हूं। अगर tetrahedral की पूछेगा तो रेंज फॉर tetrahedral voids ये सिंपली हो जाएगी, लिमिटिंग वैल्यू है 0.225, तो 0.225 से लेके Cation R positive upon R negative आ जाएगा 0.414, क्योंकि 0.414 से वो octahedral में चला जाएगा। तो यहां पे अगर हम लोग लिखते हैं रेंज फॉर octahedral, तो रेंज फॉर octahedral वॉइड ये वैल्यू होगी आपकी 0.414 से लेके R positive upon R negative, ये जाएगा 0.732। ये क्यों 0.732 आ रहा है, वो bcc में चला जाता है। तो दिस इज द रेंज जिसके बीच में आपके एटम्स आ सकते हैं। तो अगर मेरे कैटायन और एनायन का रेडियस रेशियो इस रेंज के बीच में है तो भाई वो जाएगा tetrahedral वॉइड में, और अगर मेरे कैटायन और एनायन का रेशियो इस रेंज में है तो वो जाएगा जी हमारे octahedral वॉइड में। तो अभी काम करता है, जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा ना, सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको रेडियस रेशियो निकालना है। तो find R positive upon R negative, कितना आ रहा है भाई R positive upon R negative? I think ये आ रहा है जी 200 बटा 500, ये गया, तो ये वैल्यू कितनी आ रही है, ये आ रही है 0.4। अब आप एक चीज देखोगे, जब आप ये वैल्यू निकाल लोगे कि ये 0.4 कहां पे आ रहा है, क्या ये 0.4 इसमें एग्जिस्ट कर रहा है तो 0.4 इसमें एग्जिस्ट कर रहा है, ये अब आपको देखना है। और जब आप ये चीज देख लोगे कि किसमें एग्जिस्ट कर रहा है तो आंसर हो गया खत्म। आई थिंक 0.4 या कहीं ना कहीं इसमें आएगा, क्योंकि 0.4 0.225 से तो बड़ा है, बट 0.414 से छोटू है, तो यहां पे आएगा 0.4। मानते हो इस चीज को अंजलि जी? मान रहे हो कि नहीं मान रहे? अगर मान रहे हो तो मैं एक गल बोल सकता हूं कि यार ये वाला बंदा ना हमारा tetrahedral वॉइड के अंदर एग्जिस्ट करेगा। इज इट ऑलराइट कि नहीं ऑलराइट? दस दो जी। पायल जी कह रहे हैं जी बिल्कुल सर सही बोल रहे हो तुसी, tetrahedral वॉइड में एग्जिस्ट करेगा। तो यस, तो ये हो गया इसके ऊपर थर्ड टाइप का क्वेश्चन, ये भी आता है। और भी बताता हूं अभी मैं, तुम बस करते जाओ, आज बहुत सारे क्वेश्चन करने आज हमें, ठीक है जी। तो tetrahedral वॉइड के अंदर हमारा ये वाला स्पेसिफिक केस एग्जिस्ट करेगा। यस, हुआ क्लियर सबको? कोई ऐसा जिसको डाउट है इसमें पूछ सकता है अभी मेरे से। एक सेकंड दे रहा हूं भाई तुम्हें मैं, तब तक पानी पी लेते हैं। जिसको इसके ऊपर डाउट है they can ask me right now. नहीं है जी सर, बिल्कुल क्लियर है। तो पायल जी ने चॉकलेट भेज दिया सानू, ठीक है जी। तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं, करें अगला क्वेश्चन, आगे चलते हैं जी। नेक्स्ट इज योर, ये तो हो गया हमारा। तो यस, अब जहां पे इतना कुछ कर लिया तो एक तीन वाले का भी निकालना है आपको।
हमने चार वाले का कर लिया, tetrahedral का कर लिया, तीन वाले का, अभी छह, छह वाले का भी किया, octahedral का भी किया, एक बचता हमारे पास, दैट इज योर तीन वाला। तीन वाले का कैसे करेंगे वो निकालते हैं। तो देखो भाई, कोऑर्डिनेशन नंबर तीन है ना, बहुत सिंपल है। आप लोग ऐसा सोचो कि हमारे पास ऐसे तीन फुटबॉल है, एक फुटबॉल, ये दूसरा फुटबॉल एंड ये तीसरा फुटबॉल। तीन फुटबॉल लेके उनको आपस में कनेक्ट कर दो, तो आपके पास क्या बनेगा, ये बीच की जो स्पेस आ रही है ना, ये स्पेस, इसको हम लोग बोलेंगे कि ये वो वाला वॉइड है, इसको ना ट्रायंगुलर वॉइड बोलते हैं हम लोग। यहां पे मैं नाम भी लिख देता हूं, this is known as triangular void. तो अगर आपको ये पूछता है, पहली चीज ये पूछेगा हर एक वॉइड से कि भाई इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, और तुम बोलोगे यार कितनों को डायरेक्टली टच कर रहा है ये, एक दो तीन, तो तीन को टच कर रहा है तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होएगा, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर होएगा, और लिखा ही ऊपर वैसे कोऑर्डिनेशन नंबर होएगा जिसका तीन, पहली गल। नेक्स्ट इज कि अगर कोऑर्डिनेशन नंबर इसका तीन आ रहा है तो आप ये बताओ कि कल को अगर मुझे इसके अंदर एक एलिमेंट डेकोरेट करना है तो उसका रेशियो कितना होएगा? यस, ये हो जाएगा। ट्रायंगुलर वॉइड क्यों बोलते हैं? क्योंकि भाई ये देखो, अगर मैं इन तीनों को ज्वाइन करता हूं ना, ये देखना voids तो हमेशा एटम्स की शेप से आते हैं, तो ये शेप आ गई, तो इसी कारण, क्योंकि ये ट्रायंगल बना रहे हैं ना, इसी कारण इसको हम लोग ट्रायंगुलर वॉइड बोलते हैं। ऑलराइट, तीन आ रहा है, यस, बहुत बढ़िया। तो ट्रायंगल वॉइड का मतलब क्या है कि जो एटम से वो वॉइड क्रिएट किया वो ट्रायंगल शेप में प्रेजेंट है, ठीक है। अब मेरा क्वेश्चन क्या है, मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर मैं यहां पे कोई एटम रखूं वॉइड के अंदर, तो किस साइज का एटम मैं रख सकता हूं? This is my question. कैसे करेंगे? तो ये देखो, आपने एटम रखी दो यहां पे, let's make an atom here. तो यहां पे अगर मैं तीन एटम्स लेता हूं, ये मान लो एक दो तीन, इसके बीच में हमने एक छोटू सा एलिमेंट लिया, वो ये लिया, ये छोटू सा एलिमेंट, ठीक है जी, दिस इज द एलिमेंट. अब क्या करते हैं, अब इसमें ना हम ट्रायंगल बनाते हैं। कौन सा ट्रायंगल देखना ध्यान से आप ना, इसमें इसको देखो, यहां पे एक एलिमेंट है, यहां पे एक एलिमेंट है, यहां पे एक एलिमेंट है, ये तीन थे। हम ना इस तरह से बनाना चाहते हैं कि ये जो एलिमेंट हो, देखो टोटल अगर आप देखोगे ये एंगल अगर आप ऐसे बनाते ऐसे बनाते तो आई थिंक मेरे पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनता जिसमें 60 60 60 डिग्री सबके आ रहे हैं, यस। बट मैं ना ऐसा ट्रायंगल बनाना चाहता हूं जिसमें कौन है, जिसमें हमारे पास ये ऐसे टच कर रहा है, ये देखना, यहां से अगर आप यहीं से लेना चाहते हो, जहां से भी आपको लेना पसंद करो, लेट्स टेक दिस, ये ट्रायंगल बनाना चाहते हैं, ठीक है जी। तो ये इसका बेस हो गया ऐसा, तो इसको बोलो पॉइंट ए, इसको बोलो पॉइंट बी, इसको बोलो पॉइंट सी, इसको बोलो पॉइंट डी। तो ए बी सी डी बना दिया हमने, ठीक है। तो थोड़ी सी ज्योमेट्री दी क्लास होने वाली है साड़ी हम स्टार्ट। बचपन में पसंद थी आपको ज्योमेट्री? ये मेंसुरेशन, एंगल्स, एंगल्स पसंद थे कि नहीं पसंद थे? वही वाली गल होने वाली है। तो अगर आपको ये चीज पसंद है, अब पता क्या करना है, ये चीज हमने octahedral में भी ये टेक्निक सीखी थी। यस, हेलो अभय जी, तो ये चीज हमने octahedral में सीखी थी कि यार आप ना बिंदास किसी का भी एंगल निकाल सकते हो। यहां पे हम लोग इसका निकाल रहे हैं कोऑर्डिनेशन नंबर वाले का। तो आप क्या करो यार, ये जितने पीले वाले हैं ना, हर एक पीले वाले का रेडियस क्या है, हर एक पीले वाले का रेडियस है जी आर एच, क्योंकि ये होस्ट एटम है, इसका रेडियस भी आर एच, यहां से भी आर एच, यहां से भी आर एच। और जो व्हाइट वाला है, व्हाइट वाले का रेडियस क्या हो जाएगा, व्हाइट वाले का रेडियस हो जाएगा जी आर जी। ऑल राइट, तो आप क्या करो, आप इसमें से ये वाला पॉइंट पकड़ो। कौन सा वाला, आप ना ए सी डी ये ट्रायंगल पकड़ते हैं। तो ट्रायंगल क्या पकड़ा हमने, हमने ये ट्रायंगल पकड़ा A C D. So this is point A, this is point D, this is point C. तो ए सी डी ट्रायंगल हम लोग लेके चल रहे हैं। तो अगर ए सी डी ट्रायंगल लेंगे तो मुझे लगता है कि इसमें पीले वाला एलिमेंट ये आ रहा है, ये पीले वाला आ रहा है पूरा ऐसा, ठीक है जी। एंड आई थिंक एक इसमें व्हाइट वाला एलिमेंट आ रहा है, ये वाला, तो ऐसा एक व्हाइट वाला आ रहा है, ठीक है। ये चीज हो रही है, यस दसेंगे भाई। अगर ये चीज हो रही है आपकी, तो यहां पे एंगल कितना है भाई, ये टोटल था भाई आपका कितना, 60, 60 का आधा किया, ये एंगल हो गया ਤੁਹਾਡਾ 30 डिग्री, ठीक है। ये जो रेडियस आ रहा है, this radius is your R H, this radius is your R H, this radius is your R G. और एक काम करो, आप ना इस ट्रायंगल में कॉस 30 करके देखो, और अगर आप इस ट्रायंगल में कॉस 30 कर दोगे ना, ये देखना कॉस 30 क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो यहां पे अगर मैं कॉस 30 लगाता हूं तो वो हो जाएगा base which is your R H, R H upon hypotenuse which is R G plus R H, ये आ जाएगा R G plus R H. तो यहां से कॉस 30 की वैल्यू कितनी होती है भाई, कौन शूरवीर मुझे बताएगा, what is the value of cos 30, कितना होता है भाई कॉस 30 डिग्री, साइन 60 वाला होता है, and what is sine 60, root three by four, root three by two. क्या है विचार भाई इसका, क्या विचार है, करेंगे कि नहीं करेंगे? यहां से R G plus R H को आप लिखेंगे this is times cos 30 degree, degree क्यों भूल गए, is equal to R H. तो ये वैल्यू आ गई। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, यहां से हम लोग पुट करेंगे वैल्यू ऑफ कॉस 30 डिग्री, और एक बार कॉस 30 की वैल्यू पुट करके कैलकुलेट करोगे तो यहां से जब आप फाइनली वैल्यू निकालते हो R G upon R H की, तो यहां से जब आप finally R G upon R H calculate करोगे ना, ये वैल्यू आती है 0.155। So this is your final value and this is what? This is your limiting radius ratio. Limiting radius ratio. Radius ratio for what? For your triangular void. तो triangular void. तो ये भाई आपका आंसर है। और अगर इसकी रेंज नहीं लिखनी है तो रेंज भी लिख देते हैं, यहाँ पे आपकी मैं रेंज भी लिख देता हूं। तो इनके हिसाब से कोई रेंज पूछ ले तो range for coordination number 3, तो क्या मैं ये लिख सकता हूं कि यार ये शुरू होएगी 0.155 से और कहां तक जाएगी, और I think ये जाएगी मेरी 0.225 तक। क्या ये लिख सकता हूं मैं? कि नहीं लिख सकता? I think ये चीज मैं लिख सकता हूं and this is a very important. समझ आया तो अनु कि नहीं आया? हो गया क्लियर? हेलो जी, हेलो जिशान जी, कैसे हो? बड़े दिन के बाद आए और जिशान, बहुत दिन के बाद यार, आया करो थोड़ा रेगुलर, अच्छा लगता है आप आते हो, प्यारे लगते हो। तो ये हो गया अभी तुम्हारा कोऑर्डिनेशन नंबर 3 पे, ठीक है, ये चीज ध्यान रखेंगे। अभी काम करते हैं, इसके ऊपर ना पूरा एक टेबल बनाते हैं, जितना अभी तक हम लोगों ने लिखा। Let's make a table on this, कि आपकी क्या क्या वैल्यूज आती हैं। तो पहले था कोऑर्डिनेशन नंबर 3। तो कोऑर्डिनेशन नंबर 3 जब तक हमने लिया था तब तक मुझे एक वैल्यू लगती है कि हमारे पास क्या था, हमारे पास ज्योमेट्री किस टाइप की थी, ट्रायंगुलर थी। तो this was triangular geometry, और अगर ये ट्रायंगुलर ज्योमेट्री है तो रेडियस रेशियो कितना निकाला था हमने, हमने निकाला था 0.155 से शुरू करके ये वैल्यू आ रही थी कहां तक, ये वैल्यू आ रही थी 0.225 तक। पहली गल बहुत बढ़िया। नेक्स्ट करते हैं जी, जी सर आएंगे बिल्कुल जी। Next is your coordination number 4। अगर मैं कोऑर्डिनेशन नंबर 4 पे आता हूं तो हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं। एक पॉसिबिलिटी होती है जी आपका वॉइड होता है जी tetrahedral, तो tetrahedral ज्योमेट्री होती है।
उस केस में कितना आता है? उस केस में 0.225 से आप स्टार्ट करते हो एंड कहां तक गाड़ी जाती है? गाड़ी जाती है जी 0.414 तक। ये हो गया जी case number two. Then you have, अब चार में ना एक पॉसिबिलिटी और होती है, वो आप लोगों ने अभी तक ना देखी नहीं है। चार में जब आप जाओगे तो there is a possibility of FCC type two, ये वाली पॉसिबिलिटी भी आती है, तो ये पॉसिबिलिटी भी देखनी है। और एफसीसी का रेडियस रेशियो में पता है ये 0.414 से स्टार्ट होता है एंड जाता है जी आपका 0.732 तक, ठीक है जी। और आगे आते हैं, next is coordination number six. Six पे जो हमारा ज्योमेट्री होती है it is your octahedral geometry. Octahedral में हमने देखा है कि वैल्यू आती है ये सेम रेडियस रेशियो 0.414 से लेके कहां तक ये जाता है जी 0.732 तक। और एक आता है जी आपका इसके ऊपर that is आठ and eight is your BCC type structure. BCC type two कर देंगे इसको, और बीसीसी टाइप टू में रेडियस रेशियो 0.732 से स्टार्ट होएगा और कहां तक जाएगा, ये वैल्यू जाएगी जी आपकी, वैसे 0.999 बोलेंगे, ठीक है जी, क्योंकि वन पे तो जाके खत्म ही होगी गल। तो this is the complete syllabus, complete तरीका जिससे आपको अभी तक करना है, ठीक है। सर आप कितने टाइम से पढ़ाते हैं? अबे जी अब ऑलमोस्ट दस साल होने वाले हैं, ठीक है जी, जब से मैं पढ़ाना स्टार्ट कर चुका हूं। तो लगता नहीं हूंगा, थोड़ा सा यंग लगता हूं, ये मुझे बहुत मिलता है कॉम्प्लीमेंट। तो thanks to the gyms and all the sports hours which I put in, तो thank you ji. Hello Malesh जी, ओहो you are very cool, thank you ji Malesh ji. तो यार ये इसका ना स्क्रीनशॉट वगैरह ले लो क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये आपको हेल्प करेगा। जो अभी क्वेश्चन मैंने करवाया था ना कि बताओ एक, अगर आप क्वेश्चन इसके ऊपर कैसा आता है, इसके ऊपर आपके तीन या चार टाइप के क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे। सर नीट पोस्टपोन होगा, अब हम लोग वही बात कर लेते हैं, क्या नीट पोस्टपोन होगा? हाँ मुझे लगता है कि नीट पोस्टपोन होगा because cases अभी भी तीन लाख के ऊपर डेली आ रहे हैं। तो जब, और इसके बाद अगर वी एक दो सेकंड वाली आ गई अभी वेव, एक वेव थर्ड भी आएगी, और थर्ड वाली वेव का हम लोग अब देखते हैं कितने वेल प्रिपेयर्ड हैं। तो इट ऑल डिपेंड्स कि बाकी लोग कितने आगे हैं। तो the weightage of this lesson is भाई आपकी अराउंड दो क्वेश्चन तो मिनिमम मान के चलो, कई बार मिक्स में तीन भी आ जाते हैं, तो आठ से बारह नंबर की, ठीक है। तो हेलो अफसर जी, कैसे हो?
हो गया जी क्लियर ये। तो अब क्वेश्चन इसके ऊपर क्या क्या आएगा पहले वो सुन लो। पहला क्वेश्चन आता है कोऑर्डिनेशन नंबर के ऊपर। देखो क्वेश्चन में डायरेक्ट ऐसे नहीं, बहुत रेयर चांस है ऐसे पूछ लेगा कि tetrahedral का कोऑर्डिनेशन नंबर बताओ, बहुत रेयर चांस है। ज्यादा चांसेस ये हैं कि वो आपसे ये पूछेगा कि एक कैटायन है, एक कैटायन स्पेसिफिकली बोल देगा कि यार एक कैटायन है, लेट्स से मैं आपको एग्जांपल देता हूं, क्या बोलेगा कि आपके पास एक कैटायन है, उसका रेडियस कितना है, उसका रेडियस है मान लो अभी जैसे हमने लिया था डेढ़ सौ पिकोमीटर, और मान लो एक एनायन है आर नेगेटिव, उसका रेडियस है मान लो हजार पिकोमीटर। तो पूछ लेगा आपसे कि बताओ ये किस, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होएगा कैटायन का, इसका रेडियस रेशियो क्या होएगा, इस टाइप से बतेरे क्वेश्चन पूछ लेगा। ठीक है जी, आप भी पंजाबी हो क्या? बिल्कुल जी ईशान जी पंजाबी है हम। सितंबर में होएगा, देखते हैं यार, अब वही है, उम्मीद है कि अगर अगस्त से पोस्टपोन होगा तो सितंबर की पॉसिबिलिटी है। मैं, मैं सितंबर अक्टूबर में एक्सपेक्ट कर रहा हूं 2021 वाला नीट। उम्मीद करो जितना जल्दी हो सके उतना बढ़िया, क्योंकि जो 2021 की तैयारी कर रहे हैं उनको अब ढाई साल होने चला है, वो नहीं चाहते होंगे कि तीन साल हो जाए तैयारी करते जी। ठीक है जी, बताया भी जी जी ऑलमोस्ट दस साल होने वाले हैं अब। यस सर, तो अब देखो ये हो गया, क्या होएगा, हमें क्या करना है, हमें निकालना है R positive upon R negative. कितना आ रहा है ये वैल्यू, मुझे लग रहा है पॉइंट वन फाइव आएगी। आपको ये देखनी है कि ये पॉइंट वन फाइव वैल्यू कौन सी रेंज में एग्जिस्ट कर रही है। इधर टेबल में ढूंढो, जहां पे एग्जिस्ट कर रही है उस जगह पे उसी टाइप की वो ज्योमेट्री मेंटेन करेगा और उसी टाइप का वो कोऑर्डिनेशन नंबर मेंटेन करेगा। This is how you have to do this. ठीक है जी, आज पहला दिन है। अबे जी यहाँ पे तो, यहाँ पे तो ये नीट वन ओ वन पे पूछ रहे हो अगर आप, तो नीट वन ओ वन पे हो गया मुझे हफ्ता दस दिन। इससे पहले I was on a different channel, उससे पहले I was in Kota, Kota में बहुत साल पढ़ाया है, उससे पहले I was in Delhi, Delhi में तो बहुत ज्यादा साल पढ़ाया है। तो यस, तो इस तरह से एक आता है, पहला कोऑर्डिनेशन नंबर के ऊपर आएगा या ज्योमेट्री पूछ लेगा या रेडियस रेशियो पूछ लेगा। तो इस टाइप से क्वेश्चन आपसे आएंगे। You have to make sure कि आप इस टेबल को खुद से लिख पाओ, क्योंकि ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आज के टाइम पे पूछे जा रहे हैं। ठीक है, ये चीज क्लियर है? तो यहां पे अगर आपको क्लियर हो गया है तो चलो एक क्वेश्चन करते हैं। चलो बथेरे आप बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन करते हैं। तो क्वेश्चन है भाई ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ। तो यस स्नेहा जी, I know 2021 पे वाले हो, बट आप ना ऐसे बोलो सर I am 2021.5 aspirant, क्योंकि छह महीने तो हो ही गए ऑलमोस्ट पेपर होने को, तो 2021 एंड 2022 के बीच वाले हो गए अब आप, पॉइंट फाइव भी डाल दो सर आप। ठीक है जी, ठीक है जी। सर आप कॉलेज टाइम में भी पढ़ाते थे? यस अंजलि जी, कॉलेज टाइम क्या, जब मैंने अपनी जेई की तैयारी की थी मैं उस टाइम से पढ़ा रहा हूं, समझ रहे हो आप कब से पढ़ा रहा हूं। अगर वो टाइम इंक्लूड कर देना जो ये सारा, फिर तो मुझे ऑलमोस्ट अब I think कितने साल होने वाले हैं, हाँ दस साल के ऊपर हो जाएंगे उसको भी इंक्लूड करके। तो यस करेंगे इस क्वेश्चन को आंसर। कहता है जी P forms FCC, okay, Q forms all the octahedral voids, yes, and जो Z है वो tetrahedral void ऑक्यूपाई करता है। तो बताओ what is the molecular formula of the compound. तो do tell me यार, क्या लगता है आपको इसका आंसर क्या होना चाहिए? P आपको FCC दे रहा है, Q आपको octahedral void दे रहा है, Z आपका हाफ tetrahedral voids ऑक्यूपाई कर रहा है। तो हमें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना है जी कंपाउंड का। तो यस इजी सा क्वेश्चन है, तो थोड़े क्वेश्चंस करेंगे फिर थोड़ी सी आपसे बातें करेंगे। तो क्या है, मोहम्मद जिशान जी ने कुछ आंसर दिया है। जिशान जी देखते हैं जी ਤੁਹਾਡਾ आंसर सही है कि नहीं है, ठीक है। बाकी लोगों का क्या आंसर आ रहा है भाई? और यार बाकी सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस टाइम पे घर पे रह के तैयारी करो बड़े अच्छे से प्यार से, क्योंकि घर के बाहर बहुत डेंजर हो रखा है, मामला बहुत खराब हो रखा है। सिचुएशन जब तक खुद फैमिली पे नहीं आती तब तक आप रियलाइज नहीं करते हो। लोगों की फैमिलीज में बहुत प्रॉब्लम है। I have seen बहुत सारे क्लोज फ्रेंड्स की, अपने भी रिलेटिव्स का देखा है मैंने क्या कंडीशन हो रही है। तो घर पे रहने का, सुरक्षित रहने का, if in case you are eligible for the vaccination, vaccination लगाने का, क्योंकि अब टाइम बड़ा खतरनाक हो रखा है, ठीक है। यस, तो करें इसको आंसर। तो क्या आंसर होना चाहिए? पी कहता है जी एफसीसी बनाता है, तो अगर पी मेरा एफसीसी है ना, तो यार पी के मेरे पास चार एटम्स होने चाहिए, बहुत बढ़िया। Then कहता है कि क्यू क्या करता है, क्यू आपका octahedral वॉइड पे है, और अगर क्यू मेरा octahedral voids पे होता है तो I think octahedral voids उतने होते हैं जितने हमारे पास एफसीसी का रैंक है। What is this four? Four is your rank of FCC. तो ये रैंक ऑफ एफसीसी है, यस। तो चार रैंक ऑफ एफसीसी है, क्यू कितना है, क्यू भी हमारे octahedral वॉइड जितना है तो वो भी चार हो जाएंगे, ठीक है। Then Z कहता है हाफ है tetrahedral वॉइड के। अब जो tetrahedral वॉइड होते हैं ना टोटल, वो रैंक के ना डबल होते हैं, और अगर वो रैंक के डबल होते हैं तो ये क्या हो जाएगा, ये हाफ इंटू एट हो जाएगा, तो I think ये भी चार हो जाएंगे। तो सबके सब चार हैं, तो मतलब फॉर्मूला क्या बनना चाहिए, फॉर्मूला बनना चाहिए पी फोर और क्या है क्यू फोर जेड फोर। और अगर ये फॉर्मूला बन रहा है तो I think net result is P Q Z, ये आपका नेट फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है जी। सर इस बार भी ईद घर पे पड़े हुए मनाई, वही तो जिशान जी, इस बार सबके साथ वही हो रहा है। इन बिलेटेड ईद मुबारक भाई आपको जिशान जी, ठीक है जी। थोड़ा टाइम और चाहिए, ओके अंजलि जी, अब आपको मैं थोड़ा टाइम और दे दूंगा, ठीक है जी। अमर कुमार जी यस, पूछिए क्या हो गया अमर जी।
सर सर तो आपने लिख दिया, क्या हुआ अमन बताओ, what happened? Karnataka daily four thousand, forty thousand cases, ओहो, very very difficult condition, specially Karnataka हो गया, महाराष्ट्र हो गया, तमिलनाडु एंड ऑल, यहाँ पे बहुत ज्यादा केसेस आ रहे हैं। इनफैक्ट अभी तो हर ऊपर भी यूपी में बहुत केसेस आने लग गए, इवन बीच में पंजाब में बहुत केसेस थे। तो इस टाइम पे प्रॉब्लम हो रखी है, तो थोड़ा ध्यान से घर पे रहो, बाहर मत निकलो, यही सिचुएशन है आप लोगों के साथ, ठीक है जी। फिर से बता देते हैं, देखो भाई कहता है पी फॉर्म्स एफसीसी। अगर मेरा पी एफसीसी बनाता है तो एफसीसी का जो रैंक होता है वो चार होता है। मतलब इफेक्टिवली पी के कितने एटम्स है हमारे पास, पी के इफेक्टिवली चार एटम्स है। ये चीज हो गया। तो अगर पी के मैंने सीधे चार एटम्स लिख दिए, ठीक है। अब कहता है कि जो आपका क्यू है, क्यू octahedral voids में आता है, और हमने एक चीज की थी, that is जो नंबर ऑफ octahedral voids होते हैं हमारे वो कितने होते हैं, they are equal to rank of FCC. ये फॉर्मूला किया था अभी अभी हमने, और एक हमने कौन सा किया था, नंबर ऑफ tetrahedral voids जो हैं वो कितने होते हैं, ये हमने किए थे, they are equal to what, they are equal to two times rank of FCC. तो अगर ये चीज आपको पता लग गई है तो यार एफसीसी का भी क्या रैंक होता है, चार होता है, तो यहाँ पे octahedral भी चार होंगे और tetrahedral कितने होंगे, ये टू इंटू चार होंगे, विच इज योर एट। तो ये चीज क्लियर हो गई, ठीक है। सर यूपी में भी बहुत केसेस है, बिल्कुल, exams must be cancelled, they must be और पोस्टपोन्ड, वही है। अब पोस्टपोन के ऊपर तो अब समझ आ नहीं रहा इनको, करवाया तो है पोस्टपोन। सीबीएसई तो I think should be cancelled, जहां पे इतना डिले किया बच्चा कितना ही सोचेगा। सीबीएसई मेरे हिसाब से डिले हो जाना चाहिए। आपका नाम भाई, मेरा नाम आपको इस पे हेडिंग में दिख रहा होगा, nikhil saini नाम है जी हमारा, ठीक है। हाँ अब तो वही तो, अब ब्लैक फंगस इन्फेक्शन का भी मैं सुन रहा हूँ, यस, कि पेशेंट, कोविड पेशेंट्स जो रिकवर भी कर रहे हैं, they are having this black fungus infection, जो कि अब पता नहीं बहुत डेंजरस चीज है यार। अभी ढंग से कोविड का ट्रीटमेंट नहीं हो रहा हमारे से, एक नई बीमारी और आ गई है। तो मेक श्योर इस टाइम पे तुम घर से ना निकलो, चाहे कुछ भी हो जाए, अवॉइड एट एनी कॉस्ट कि घर से नहीं निकलना, क्योंकि तुम्हारे लिए, तुम फिर भी छोटे बच्चे हो, तुम्हारी इम्यूनिटी बहुत अच्छी है, बट तुम्हारे घर में जो बड़े लोग हैं उनकी इम्यूनिटी में प्रॉब्लम है, एंड उसके हिसाब से अभी ये भी नहीं है कि तुम्हें कुछ होगा नहीं, अभी देयर आर केसेस जिसमें यंग पॉपुलेशन की भी डेथ हो रही है। तो अभी तुम लोगों से यही रिक्वेस्ट है, घर पे रहोगे सुरक्षित रहोगे, ठीक है। तो हेलो जी सौम्या, कोई गल नहीं, कोई गल नहीं यार, अब तो हो गया। तो चलो ये चीज क्लियर है, आगे बढ़े फिर।
Next is this question. चलो जी, अब ये क्वेश्चन ट्राई करेंगे। अंजलि जी, अब आप जब तक आप सॉल्व नहीं करेंगे तब तक हम लोग वेट करेंगे आपका। चलो तो यस सर, आज भी कोविड से, सर ये भी कोविड से निकला है, निकाला है। हाँ भैया, अब ऐसा ही कुछ है, अभी तक मुझे पता नहीं लगा इसका, बट देखते हैं क्या है कैसा है। I have not studied that much. तो क्वेश्चन है जी, what is the simplest formula of the solid whose cubic unit cell has atom A at the corner, atom B at each face center and atom C at the body center? तो ये क्वेश्चन है भाई ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। चलो करो भाई इस क्वेश्चन को आंसर, ठीक है। तो बताओ भाई क्या आंसर आ रहा है भाई ਤੁਹਾਡਾ इसका? ए है जी ਤੁਹਾਡਾ कॉर्नर पे, atom B at face center, C at body center. तो शेपर्ड जी का आंसर सी आ रहा है, जिशान का भी आंसर सी आ रहा है। देखते हैं भाई क्या आंसर हो रहा है इसका। सब लोग बढ़िया से ट्राई करो इसको, बाकी लोगों को टाइम चाहिए, स्पेशली हमारे Anjali ji. Anjali ji, we are waiting for your answer. क्या आंसर लगता है भाई इसका? सी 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 आ रहा है, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। तो देखते हैं, अब तो हमें वेट करना पड़ेगा। अंजलि जी ने पहले डांट दिया था, सर तुसी ना सानू टाइम नहीं देंदे, दे देंगे जी हम पूरा। अब अंजलि जी ने आंसर कर दिया जी, बिल्कुल जी, तो सी आंसर हो गया अंजलि जी का। चलो ट्राई करते हैं। तो कहता है एक सॉलिड है जिसमें जो आपका ए एटम है ना, A it is present at corner, हर एक कॉर्नर पे प्रेजेंट है। तो मुझे पता है अगर एटम कॉर्नर्स पे प्रेजेंट है तो टोटल कितने होंगे, टोटल ए कितने हो जाएंगे, टोटल ए जो होंगे I think वो आठ होंगे। बट कंट्रीब्यूशन कितना है ए का? कंट्रीब्यूशन हर एक कॉर्नर का होता है वन बाई एट का। तो ये कितने हो जाने चाहिए, ये into one by eight multiply कर दोगे तो इफेक्टिवली ये वन हो जाएगा। That is a atoms जो हैं वो एक ही प्रेजेंट है इफेक्टिवली। बहुत बढ़िया। कहता है कि जो बी है वो कहां पे है, एट ईच फेस सेंटर। तो फेस सेंटर पे है, तो टोटल कितने फेस सेंटर होते हैं हमारे पास, छह फेस सेंटर होते हैं, तो यहां पे सिक्स हो जाएगा, इंटू I think half आ जाएगा, six into half which is what, which is your three. ये कैसे किया मैंने हाफ, क्योंकि फेस सेंटर वालों का जो कंट्रीब्यूशन होता है ना, it is one by two. बिल्कुल एसीपी नहीं दिख रहे आप <laughs> क्लास में, जिशान वो बीच बीच में आता है आजकल और फिर पता नहीं कहां चला जाता है।
देखते हैं, पूछते हैं उससे, स्पेशल क्लास में आता कभी कभी वो। And C atom at body centre, तो यार सी तो इफेक्टिवली एक ही होना है, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा? फॉर्मूला बन जाएगा A into B then three and then C, ये बन जाएगा जी ਤੁਹਾਡਾ फॉर्मूला। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा जी सी। तो ये चीज क्लियर है बिल्कुल सबनू, I think clear हो गई है, कोई दिक्कत किसी को ना जी ना। अब एक काम करते हैं, नेक्स्ट करते हैं जी ਤੁਹਾਡਾ डेंसिटी ऑफ यूनिट सेल, और ये ऊपर नीचे जा रही है डेंसिटी साडी, कोई गल नहीं। तो डेंसिटी का टॉपिक करते हैं जिसमें, हेलो शहबाज जी, जिसमें हमें सबसे ज्यादा लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो डेंसिटी करने के बाद और भी क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है जी, बहुत सारे क्वेश्चंस आज की क्लास में। तो पहले डेंसिटी करते हैं, डेंसिटी को ढंग से समझते हैं, क्योंकि डेंसिटी is one topic जहां पे आप लोग जबरदस्ती के टफ कर रखा है। आज हम बहुत आसान तरह से पढ़ेंगे डेंसिटी, ठीक है। चलो जी, तो करें फिर इसको। यस, तो डेंसिटी क्या होती है? पहले तो सीधी सी गल है, it is the ratio of mass of unit cell to the volume of unit cell. तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप डेंसिटी के एटम की नहीं निकाल रहे, आप डेंसिटी यूनिट सेल की निकाल रहे हो। और यूनिट सेल की जब डेंसिटी निकालते हैं ना, सिंपल सी गल ये है कि अगर मैं बात करता हूं डेंसिटी ऑफ यूनिट सेल, तो यूनिट सेल की जब हम लोग डेंसिटी डिफाइन करेंगे, it would be equal to mass of unit cell divided by what? Divided by volume of unit cell. तो ये आपकी डेंसिटी हो जाएगी। तो हर जगह ना यूनिट सेल, पहला ये वहम दूर करो कि डेंसिटी यूनिट सेल की निकल रही है और किसी चीज की नहीं निकल रही, ठीक है। यस, तो ये चीज अगर क्लियर हो गई तो यही अब हम लोग फॉर्मूला यूज करने वाले हैं। बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है। आप एक बात बताओ कि अगर मैं कोई भी यूनिट सेल लेता हूं, कोई भी, उसके अंदर क्या प्रेजेंट है। Let's take a very simple example. मान लो मेरे पास यहां पे एक ना वो प्रेजेंट है, यहां पे let's take से, हाँ, तो यहां पे हमारे पास एक एटम बनाया मैंने, ठीक है। तो ये एक सेल बनाते हैं, इस सेल के अंदर इफेक्टिवली एक ही एटम प्रेजेंट है, ये इसके सेंटर पे है, ये एक एटम प्रेजेंट है। तो जब एक एटम प्रेजेंट है तो मेरे पास पूरे के पूरे सेल का जब मुझे मास निकालना है तो यार वो एक होएगा। किसका मास है? जो सेल का मास है, जो भी एटम का मास है। तो I think यहां पे मैं एक चीज बोल सकता हूं, जितने मेरे पास एटम्स एक सेल के अंदर होंगे उतना ही तो सेल का मास होएगा। यस, एक काम करो, अगर एक की जगह पे यहां पे हम लोग दो एटम्स ले लेते हैं, मान लो यहीं पे इसके साथ एक दूसरा एटम भी ले लिया, तो अब मास क्या हो जाएगा? टू टाइम्स हो जाएगा। ऐसे तीन ले लो, तीन, थ्री टाइम्स हो जाएगा, फोर ले लो, फोर टाइम्स हो जाएगा। तो जो भी एटम्स का मास है टोटल मिलके, that is the mass of this cell. तो यहां पे क्या करता हूं, क्या मैं यहां पे ये लिख सकता हूं कि जो मास होएगा इस एटम का, mass of the cell मास ऑफ सेल वो simply rank into mass of one atom हो जाएगा, rank into mass of one atom. इस लाइन में किसी को प्रॉब्लम है तो बताओ, क्या ये चीज में दिक्कत है किसी को कि जो मेरा सेल का मास है वो मेरे total number of atoms which is your rank into mass of one atom. एक का मास अगर 10 किलो है, मेरे पास दो है तो मैं 10 इंटू टू करके 20 किलो लिख दूंगा। ये चीज क्लियर हो गई, ठीक है। और वॉल्यूम क्या होती है भाई? Volume of cell, I think volume of your cell is simply A cube, where what is A? A हो जाएगी इसकी एज लेंथ। ए क्या है? This is the edge length. तो यहां पे एक चीज हमने सीखी है कि मास आपका सेल का इतना है, वॉल्यूम आपके सेल की इतनी है, और अगर ये दोनों चीजें हमने सीख ली तो डेंसिटी क्या हो जाएगी? डेंसिटी सिंपली हो जाएगी इन दोनों का रेशियो। डेंसिटी हो जाएगी rank into mass of one atom divided by what? Divided by the volume. And volume कितनी होती है इसकी? ए क्यूब होती है। So this is your density. अब ये फॉर्मूला है जिसको हम लोग यूज करेंगे, इसके अलावा कोई भी फॉर्मूला यूज नहीं करेंगे। यस, हम हर जगह ये मेथड यूज करेंगे यार। आप ना एनसीईआरटी में रट्टा वाला मार, फॉर्मूला मार के आते हो, rank into molar mass divided by Avogadro constant into A cube, वो यूज करते हो वो फॉर्मूला। अब जिसको एनसीईआरटी वाला फॉर्मूला पसंद है ना, मैं वो भी निकाल देता हूं। अभी अभी हमारा फॉर्मूला क्या कहता है? हमारा फॉर्मूला कहता है कि आपके पास क्या है, आपके पास जो डेंसिटी है, इट इज व्हाट, डेंसिटी होती है जी हमारी मास, सॉरी पहले रैंक आ रहा था तो रैंक लिखते हैं पहले, तो this is rank into what, into mass of one atom, mass of one atom divided by what, divided by your volume which is A cube. ये फॉर्मूला मैं कह रहा हूं कि हम ना ये फॉर्मूला पसंद करेंगे, ठीक है। आप दूसरा भी कर सकते हो, बट आप ना जो फॉर्मूला एनसीईआरटी में गिवन मैं वो लिख देता हूं जो एनसीईआरटी में, और लिखना क्या डिराइव करते हैं यार, मास ऑफ वन एटम, एक फॉर्मूला बचपन में आपने पढ़ा होगा, अगर आप थोड़ा सा मोल कॉन्सेप्ट में हो तो मास ऑफ वन एटम ये ऐसे भी निकलता है, it is molar mass divided by Avogadro constant, ऐसे भी आप निकाल सकते हो। और अगर ये चीज आप करो, इसको बस यहां पे पुट कर दो, तो इसको ना यहां पे पुट कर दोगे तो आपके पास डेंसिटी का एक दूसरा फॉर्मूला भी निकल के आएगा, जो कि आप लोग एनसीईआरटी में लिखते हो, it is rank into molar mass divided by what, divided by एक, ये आपकी जो वॉल्यूम है एन ए, यहां पे आ जाएगा N A into A cube. ये फॉर्मूला आपका ना एनसीईआरटी में गिवन है, बट मेरी सजेशन है ये फॉर्मूला यूज ना करके ये वाला बेटर फॉर्मूला है, जो कि बहुत सिंपल सी गल है, मास बटा वॉल्यूम हैगा। अब आपके ऊपर है आपको कौन सा फॉर्मूला इजी लगता है, यूज that formula. ठीक है जी। हेलो मीनाक्षी जी, की हाल चाल ਤੁਹਾਡੇ, बढ़िया हो एकदम। तो this is what, this is the recommended formula, but जो ਤੁਹਾਨੂੰ ही पसंद है, whichever you like, use that formula. ठीक है, कोई नहीं। अब अगर ये चीज क्लियर है तो एक काम करते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं। चलो जी, ये क्वेश्चन ना आपकी एनसीईआरटी का है, एनसीईआरटी, और इनफैक्ट मैं ना एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन लेके आया हूं आज, क्योंकि एनसीईआरटी के क्वेश्चंस को ना आप बड़ा वो मानते हो, लड्डू मानते हो। वो लड्डू क्वेश्चन तब होएगा जब कॉन्सेप्ट आता होएगा, जब कॉन्सेप्ट ही नहीं आता तो लड्डू भी जहर बन जाएगा। ठीक है, तो हेलो गायत्री जी, यस। तो यहां पे अब हम लोग यूज करेंगे अपने तरीके को। कहता है कि सिल्वर, ये क्वेश्चन मैं कर देता हूं पहले, let me do this question, next two questions आपको करने हैं। ठीक है, तो क्या है इसमें, सिल्वर फॉर्म्स सीसीपी। यार सीसीपी मतलब एफसीसी होता है, इसकी वहम नहीं लेना, क्यों होता है बाद में पता लगेगा। And X-ray studies of the crystal show that edge length of a unit cell is this. Okay, हमें एक चीज बोल रखा है कि जो सिल्वर है हमारा, कहता है ये एफसीसी बनाता है, ठीक है, एंड एक्सरे स्टडीज ये बताती हैं कि इसकी जो एज लेंथ है a, it is what, it is 408.6 picometre. Okay, calculate the density of silver atomic mass is, all right. तो सिल्वर का जो एटॉमिक मास मतलब mass of one silver atom, ये हमें दे रखा है कितना, ये हमें दे रखा है 107.9 यू। ठीक है, तो यू लिख देते हैं इसको, all right, which is unified mass. हमें डेंसिटी निकालनी है, तो क्या निकालना हमें यहाँ पे, डेंसिटी निकालनी है कि ये डेंसिटी कितनी आ रही है। So this is the question, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। कैसे निकाल लेंगे भाई डेंसिटी? यार सीधी सी गल है, आप इसका फॉर्मूला लिखो। What is the formula? अभी अभी देखा, density is rank into mass of one atom, mass of one atom divided by what, divided by a cube. ये होती है जी तुम्हारी डेंसिटी। अब ना आपको एक सजेशन देता हूं और ये सजेशन आपकी बहुत हेल्प करेगी आगे जाके। ठीक है जी, फोकस बिगड़ रहा है बीच बीच में। आ, यार एक्चुअली जिशान एक छोटा सा पंगा हो गया, वो जो कैमरा वाला सेट करके गया था ना, ऑटो फोकस पे करके चला गया। अब होता क्या है, कैमरा अपनी मर्जी से कभी भी फोकस मारता है, तो Due to lockdown I am not able to call that person. तो हो क्या रहा है कि अब कैमरा ऑटो पे है <laughs> बेसिकली, और इसको मैनुअल पे जब करते हैं तो there is a problem with the lighting, तो वो सेट उतनी बढ़िया क्वालिटी आ नहीं रही। ऑटो पे क्वालिटी बढ़िया आती है बट बीच में फोकस चला जाता है। तो अब जैसे लॉकडाउन होता है या जैसे बंदा आता है then we have connect the problem, ठीक है जी, ऑल राइट। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हाँ आपको मैं सजेशन दे रहा था, सजेशन ये है कि जो आपकी लेंथ आ रही है ना ए, इसको सेंटीमीटर में लिख लो एंड सेंटीमीटर में भी टेन की पावर माइनस एट में लिखो, ठीक है। तो कैसे ये देखना, पिकोमीटर जो होता है ये होता है जी चार सौ आठ point six into ten raise to power minus twelve metre, ये हमारा पिकोमीटर होता है। तो आप इसको क्या करो, इसको आप ना लिख सेंटीमीटर में कन्वर्ट करोगे तो ये आएगा four point zero eight six into ten raise to power minus eight centimetres. और ये सजेशन मेरी रहेगी हमेशा इसको टेन की पावर माइनस एट में लिखना। क्यों कह रहा हूं ऐसा, वो थोड़े टाइम में क्लियर होएगा, ठीक है। चलो, रैंक कितना होता है भाई, किस टाइप का सेल है हमारा, हमारा सेल है एफसीसी, और I think FCC का जो रैंक होता है ये चार होता है। तो यहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे वैल्यू फोर आ जाएगी into mass of one atom. तो एक एटम का मास कितना है one zero seven point nine, तो ये आ जाएगा one zero seven point nine U. U होता है one point double six into ten raise to power minus twenty four grams, yes, divided by A cube. And what is A, A आपने अभी लिखा, ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है जी four point zero eight six into इसका होल क्यूब है, इसका भी क्यूब कर दो, into ten raise to power minus twenty four centimetre cube, क्योंकि माइनस एट का होल क्यूब करोगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। अब आपको समझ आएगा कि मैंने क्यों उस टाइम पे ट्वेंटी फोर बोला, एट बोला था, क्योंकि अब ये जो वैल्यू है ना, ये वाली, ये वैल्यू एंड ये वैल्यू, ये दोनों वैल्यू कैंसिल हो जाएंगी। डेंसिटी हमारी आएगी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, what ever is the value क्या आ जाएगी वो आप, आपको कैलकुलेट करनी पड़ेगी, जो भी वैल्यू आ रही है यहाँ पे। तो ये आ जाएगा four into one zero seven point nine into one point double six divided by four point zero eight, इसका होल क्यूब। ये कैलकुलेट करके बताओ यार कितनी आ रही है, कैलकुलेटर निकाल लो। अब ये एनसीईआरटी वाली वैल्यू इतनी गंदी है, पेपर में वैल्यू बड़ी इजी आती है, ठीक है जी। तो बताएंगे कि कितनी वैल्यू आ रही है भाई तुम्हारी इसकी। जिशान जी बताओ, कैलकुलेटर है, कैलकुलेटर लगाओ, दिमाग है दिमाग लगाओ <laughs> दिमाग तो सर है बट अभी लगाने का मन नहीं है। तो बताएंगे भाई क्या वैल्यू आ रही है भाई तुम्हारी इसकी, what's the value you are getting.
एक दो तीन चार, क्या वैल्यू आई, जो भी वैल्यू यार अब देख लो। मेरे को लग रहा है मोटी मोटी फोर का क्यूब करोगे सिक्सटी फोर आता है, ठीक है जी। एंड आई थिंक ये एक सौ सात है, तो अगर मैं सिक्सटी फोर इंटू टू मानू तो टू पे गया, फोर टू एट इंटू वन पॉइंट समथिंग, एट इंटू टू कर सोलह सत्रह के करीब आनी चाहिए वैल्यू। दिस इज द मोटा मोटा एस्टिमेशन। इस तरह से गैस कर लिया करो यार, मैं ऐसे गैस करता हूं, सोलह सत्रह के करीब आ रही है। सर एग्जाम में इतनी बड़ी कैलकुलेशन की जगह अप्रोक्सीमेशन यूज करें क्या? एग्जाम में इतनी बड़ी कैलकुलेशन आ ही नहीं सकती पहली गल, क्योंकि आपका ये तो वैल्यूज एनसीईआरटी है, कोई मेरी वैल्यूज नहीं है, एनसीईआरटी की वैल्यूज है। एनसीईआरटी बदतमीज है, वो वाले इन्होंने वैल्यू दे नहीं रखी, उन्होंने कहा कैलकुलेटर से करो, आराम से करो। एग्जाम में बहुत सिंपल वैल्यू आएंगी, बहुत ही ज्यादा सिंपल। इनकेस अगर बहुत टफ आती है यूज अप्रोक्सीमेशन, क्योंकि अब वो चीज ना आपको ऑप्शंस देख के आइडेंटिफाई करना पड़ता है। मान लो बहुत गंदी कैलकुलेशन, ऑप्शन बड़े गंदे हैं, तब भाई सबके लिए वो क्वेश्चन खराब होएगा। उस टाइम पे ये देखना कि टाइम बचेगा तो इसको करेंगे, टाइम नहीं बचेगा तो उस टाइम पे छोड़ देंगे, ठीक है। तो whatever is the value आप लिख ले, देख लेना। तो this is how you will solve this type of question. All right, yes और नो? लैग हो रहा है यार, लैग तो नहीं होना चाहिए इसको। नेटवर्क तो हमारा प्यारा सा था, जियो वाला लगवाया था हमने यार। भाई बाकी लोगों का लैग हो रहा है, कैसे भाई शहबाज जी का लैग हो रहा है, बताओ, इज इट क्लियर है कनी? नो लैग शहबाज, शहबाज जी एक बार नेटवर्क चेक करो जी। चलो अगर ये क्लियर हो गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे भाई आप लोग। चलो टेल मी, ये क्वेश्चन है भाई ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ। अब ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करने का है कि क्या वैल्यू आ रही है। An element has a body centred cubic structure with edge cell edge length इतनी है, ठीक है, कहता है जी डेंसिटी इतनी है एंड कितने एटम्स इसमें प्रेजेंट है। तो अब ये क्वेश्चन भाई तुम लोगों को करना है, इसका आंसर बताएंगे भाई। क्लास कब एंड होएगी? पायल जी खाना खाना है, हैं? बस दो क्वेश्चन और पायल जी, फिर क्लास एंड कर देंगे, पक्की हाल, ठीक है। दो क्वेश्चन और कर लेते हैं। एक्चुअली मैं बहुत सारे क्वेश्चंस लेके आया था, बट कोई नहीं, नेक्स्ट क्लास कर लेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्वेश्चंस वाली क्लास रखेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस कर लेंगे उसमें, ठीक है जी। तो चलो ट्राई करो भाई इसको। An element has a body centered cubic structure with a cell edge length of this, density of the element is this, how many atoms are present in 208 gram of the element. अब ठीक है जी, ठीक है जी। तो चलो बताओ भाई। हाँ पायल बस दो क्वेश्चन कर लो फिर खाना खा लो। तो बताओगे आंसर बताएंगे तो फिर ही हम चाहेंगे।
ये आज तो मैं दोपहर का खाना मिस हो गया यार। हम्म, तो करें इसको। अभिषेक जी कह रहे हैं सर चार, शेफर्ड जी टेन पॉइंट सेवन नाइन। ये एटम्स आ रहे हैं आपके शेफर्ड जी। हम्म, वैसे नाइस हो यार, ये क्या लोगो है आपका? ओके शेफर्ड जी नाइस नाइस फोटो। तो क्या आंसर आ रहा है भाई, जल्दी से बता दो इसका। अंजलि जी कर रहे हो आप क्वेश्चन साथ साथ हमारे? यस, हेलो अक्षय जी, तो करें भाई इसको सॉल्व। चलो, कहता है कि आपके पास ना बॉडी सेंटर्ड, पहले तो जो चीजें जो जो इंफॉर्मेशन है लिख लो। हमें एक चीज पता है कि बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक है, तो यहां से सिंपली एक गल कह सकते हो कि जो रैंक होएगा ना आपका, रैंक वुड बी योर फोर, पहली गल, ओ सॉरी रैंक वुड बी टू, तो रैंक टू हो जाएगा। अब कहता है कि सेल एज लेंथ है इतनी, तो मैंने अभी अभी एज लेंथ की एक बात बोली थी, टू एटी एट पिकोमीटर है, ये आपका हो जाएगा two point double eight into ten raise to power minus eight centimetres, ये लिख लिया। एंड डेंसिटी दे रखी है जी आपको, तो डेंसिटी कितनी है, it is seven point two grams per centimetre cube, ये वैल्यू दे रखी है। और कहता है कि कितने एटम्स प्रेजेंट है, दो सौ आठ ग्राम में। बेसिकली आपसे ना उसका मोलर मास पूछ रहा है, कोई गल नहीं, अगर मेरे से मोलर मास पूछ रहा है तो मैं मोलर मास जैसे निकलेगा टू दो सौ आठ से उसको डिवाइड करके एटम्स वो निकल जाएंगे, how many atoms are present, ठीक है। तो एक काम करो, आप ना पहले डेंसिटी का फॉर्मूला ही लगा देते हैं। डेंसिटी का फॉर्मूला भी अभी हमने देखा, डेंसिटी क्या होती है, डेंसिटी होती है जी ਤੁਹਾਡੀ, गजब ही डेंसिटी लिख दी हमने। तो what is density, density is rank into what, into mass of one atom divided by what, divided by a cube. ये होती है डेंसिटी, अभी अभी हमने देखा। रैंक है जिसका दो, मास ऑफ एक एटम वही निकालना है, तो मास ऑफ वन एटम, ठीक है, divided by what, divided by a cube into density. तो ये आ जाएगा two point eight eight into ten raise to power minus eight, इसका होल क्यूब इंटू डेंसिटी कितनी दे रखी है, seven point two gram per centimetre cube. तो ये भी सेंटीमीटर क्यूब में आएगा, ये एंड ये कैंसिल हो जाएंगे। अब आप लोगों को इस पूरे में से मुझे ये कैलकुलेट करके बताना होगा कि मास ऑफ वन एटम ये कितना आ रहा है, ठीक है जी, how much is this value, ये अब आपको कैलकुलेट करके मुझे बतानी होगी। हेलो इनक्रेडिबल जी, की हाल चाल। तो शवाज जी ये वैल्यू आ रही है आपकी जब आप ये मास ऑफ वन एटम निकाल रहे हो, बताएंगे शहबाज जी आप।
यस और no? Are you here? Yes incredible, I am here. Are you here incredible? तो बताओ भाई क्या आ रही है वैल्यू उसमें? How many atoms are present in this much grams? कितने? 208 ग्राम्स निकालने के लिए पहले मास ऑफ एक एटम निकाल दो यार, ठीक है जी, जल्दी से बता दो। एक एटम का मास आ जाएगा, उसको मैं 208 से डिवाइड कर दूंगा तो टोटल नंबर ऑफ एटम्स आ जाएंगे मेरे पास कि नहीं आ जाएंगे? बताएंगे। लेट्स से अब मैं, अब आप लोग कैलकुलेट करके तो बता नहीं रहे हो मुझे, मैं मोटा मोटा मानता हूं किसकी वैल्यू है जी एक्स। यह काम करते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं। कैलकुलेटर मेरे पास तो है, तुम्हारे पास नहीं है तो, तो लेट्स कैलकुलेट द वैल्यू। ये वैल्यू आ रही है जी आपकी 7.2 इंटू 2.88, ठीक है, जो भी वैल्यू आती है उसको डिवाइड बाय 2 कर दो, डिवाइड बाय 2, ओ नहीं ये डिलीट करना पड़ेगा, एक दो, 177 point something divided by 2, 85, मतलब 86 के करीब आ रही है कुछ मोटी मोटी। This value is 86 into ten raise to power minus twenty four. Make sure आप ये वैल्यू वेरीफाई कर लो, ये वैल्यू आ रही है कि नहीं आ रही। यस आ रही है, इतने मेरे पास ग्राम्स मास आ गया। अगर ये मास है मेरे पास तो मुझे क्या करना है, मुझे एटम्स बताने हैं। तो कैसे आते हैं, एक एटम का इतना मास है, 208 में मेरे से पूछ रहा है, तो नंबर ऑफ एटम्स कैसे बताऊंगा मैं? नंबर ऑफ एटम्स हो जाएंगे total mass divided by mass of one atom, total mass divided by mass of एक एटम। तो आई थिंक टोटल मास कितना हमारे पास, इट इज 208 ग्राम, तो 208 gram divided by 86 into ten raise to power minus twenty four atoms, grams, gram से जाएगा ग्राम, ये एटम आएगा। अब यार ये निकाल लो जरा कितनी आ रही है, 208 को 86 से डिवाइड करो यार, कितना आ रहा है थोड़ा आंसर इसमें, ठीक है जी। तो ये आंसर आ रहा है भाई 208 को 208 डिवाइडेड बाय 86, ये आ रहा है भाई 2.42। तो this is 2.42 into ten raise to power 24। This is your total number of atoms, total number of atoms. कोई मुझे ये नहीं बोलेगा इतनी गंदी वैल्यू क्यों है, क्योंकि ये क्वेश्चन भी आपका एनसीईआरटी का है, और जिससे ये क्वेश्चन नहीं हुआ वो ये चीज समझ ले कि एनसीईआरटी में आसान क्वेश्चन नहीं है, ठीक है जी।
कोई नहीं अंजलि जी, ये सारे क्वेश्चन बहुत टफ हैं, ठीक है जी, these are tough questions. तो शहबाज का आंसर बिल्कुल सही था। तो पहली बार में मुश्किल लगते हैं, बट ये एनसीईआरटी वाले क्वेश्चन, एनसीईआरटी में भी मुश्किल क्वेश्चन है, ये चीज मैं बार बार समझा रहा हूं। There are मुश्किल क्वेश्चंस in NCERT as well, make sure आप ये चीज कर रहे हो, ठीक है। चलो अब एक और क्वेश्चन करें फिर एनसीईआरटी का, फिर इस पे जितने तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं डेंसिटी पे, ठीक है, वो तीनों टाइप के क्वेश्चंस को हम लोग अभी करेंगे। तो हेलो मुस्कान जी, तो तीसरा करता है तो क्वेश्चन, कितने है तीसरा क्वेश्चन? तीसरा क्वेश्चन है जी इत्थे। चलो जी, ये है अब तीसरे टाइप का क्वेश्चन जो कि डेंसिटी से पूछा जाता है। अगेन ये क्वेश्चन भी ਤੁਹਾਡਾ एनसीईआरटी वाला हैगा, तो एनसीईआरटी से ये वाला क्वेश्चन भी, अरे गजब, वाह जी वाह, 28.99 आ रहा है सर। इसका आंसर बड़ा जल्दी निकाल दिया, मुश्किल था क्वेश्चन, हाँ मुश्किल तो है, मैं वही चीज तो बोल रहा हूं, एनसीईआरटी में भी क्वेश्चन मुश्किल है, ये भी मुश्किल क्वेश्चन ही है। चलो भाई ट्राई करेंगे इस क्वेश्चन को। ये 10 की पावर माइनस एट है, ठीक है, 10 रेज टू पावर माइनस एट है, इसको माइनस एट ऐसे करना, ठीक है। चलो तो try this question. Hello Anushree ji, कैसे हो जी? यस, तो कहता है x-ray diffraction study show that copper crystallizes in FCC unit cell, जिसकी सेल लेंथ है जी इतनी। In a separate experiment copper is found to have density this, calculate the atomic mass of copper. तो ये तो इनफैक्ट सबसे आसान वाला क्वेश्चन है इन सब में से, मुझे लग रहा है, ठीक है जी। तो चलेंगे, करेंगे इसको ट्राई, तो बताएंगे, डरना नहीं यार, पहली बार में नहीं होता, कोई गल नहीं, it happens यार, पहली बार में सारे क्वेश्चन हो जाएं तो ऐसे क्या ही विचार है, ठीक है जी। नहीं नहीं आज स्पेशल क्लास नहीं है जी अनुश्री जी, ठीक है जी, एकदम बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो कैसे करेंगे इसको, देखो भाई, आपके पास ना कहता है कॉपर है जो कि एफसीसी बनाता है, तो पहली गल लिख लो, इसका मतलब ये होता है कि रैंक क्या है, रैंक ਤੁਹਾਡਾ 4 हैगा, पहली गल हमने लिख ली। Then edge length दे रखी है, एज लेंथ कितनी दे रखी है इसकी, 3.608 into ten raise to power minus eight centimetre, ये दे रखी है। और क्या दे रखी है, और इसकी डेंसिटी दे रखी है, which is what, which is 8.92 grams per centimetre cube, ये हमें दे रखी है। तीन चीजें दे दी, कैलकुलेट द एटॉमिक मास, फिर वही वाली गल करेंगे, क्या लगाएंगे सर, सारे क्वेश्चन करके आएंगे, आएगा सर, सारे क्वेश्चन करके आएगा सर।
बिल्कुल जी बिल्कुल, शेपर्ड जी ने आंसर कर दिया है, शहबाज का आंसर आ गया है। हम बढ़िया हैं जी, अनुश्री जी बढ़िया एकदम। तो कितना हो जाएगा भाई यहाँ पे, यहाँ पे देखो भाई डेंसिटी का फॉर्मूला लगाना है। डेंसिटी का फॉर्मूला लगाओगे, it is simply rank into mass of one atom, mass of एक atom divided by what, divided by your A cube. ये लगाया, डेंसिटी दे रखी है आपको 8.92 ग्राम्स पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, should be equal to rank FCC आएगा तो 4 होएगा, इनटू मास ऑफ एक एटम हमें निकालना है, एंड डिवाइड बाय क्या कर देंगे, डिवाइड बाय ए क्यूब कर देंगे, विच इज 3.608 का होल क्यूब। इनफैक्ट पूरे को क्यूब कर देते हैं जी, इसको अलग से क्यों डिस्टॉर्ट करना। ये आ गया इसका होल क्यूब इंटू सेंटीमीटर का क्यूब, सेंटीमीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब जाएगा। आपको मास निकाल के बताना है मास कितना आ रहा है, तो मास ऑफ एक एटम, ये वैल्यू आ जाएगी आपकी 3.608 का होल क्यूब इंटू 8.92, ठीक है, डिवाइडेड बाय 4, ठीक है, इंटू टेन रेज टू पावर माइनस चौबीस, ये वैल्यू आ जाएगी किसकी, एक एटम के मास की। बट क्या मुझे एक एटम का मास निकालना है? आंसर इज नो, मुझे एक एटम का मास नहीं निकालना। मुझे क्या निकालना है? मुझे यहां पे कॉपर का मोलर एटॉमिक मास निकालना है। तो एटॉमिक मास कैसे निकलता है? Let's say this value is x, ठीक है, तो हमें क्या निकालना है? हमें एटॉमिक मास निकालना है। और अगर आपको एटॉमिक मास निकालना है तो क्या होता है? It is simply given mass divided by Avogadro number Na, yes, या Na, क्या गिवन मास क्या करेंगे? बाय सॉरी Na करेंगे, गिवन मास इनटू Na करेंगे, सॉरी सॉरी सॉरी, ये क्या हो जाएगा? This is your given mass into Na, तो ये हो जाएगा। तो कैसे आ जाएगा भाई, गिवन मास कितना है, इट इज बड़े गंदा सा, तो ये आ जाएगा x इंटू Na। तो x की वैल्यू कैलकुलेट करके यहां पुट करना, निकालोगे 63.1 के करीब आना चाहिए कुछ मास, ठीक है जी। तो ये सही है तुम लोगों का। हेलो जी हेलो। तो यहाँ पे हम लोग चलते हैं, यहाँ पे session को एंड करते हैं जी। आप लोग ध्यान रखिए सब लोग अपना, प्यारे से बच्चों, घर पे रहने का, सुरक्षित रहने का और कहीं मत जाने का, क्योंकि इस टाइम पे आप लोग घर पे रहोगे तो सब लोग घर के बाहर आ पाएंगे, ठीक है जी। तो you have this time to be a super hero, to save the earth, save India. तो घर पे रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे, बिल्कुल जी। अंजलि जी अब ये वाला समझ आ गया, बताओ अंजलि जी, डेंसिटी वेंसिटी समझ आ गई तो पूरी? यस, समझ आई कि नहीं आई सर? यस समझ आ गई। तो अगर ये समझ आ गया है तो हम लोग चलेंगे अब कल, अब कल की क्लास में हम लोग एक तो क्रिस्टल सिस्टम्स समझेंगे और उन क्रिस्टल सिस्टम्स के ऊपर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस भी करेंगे, ठीक है जी। तो ये हो गया।
In case you want some questions, आप एक काम करो, मैं ये क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, बट आप ना ये क्वेश्चंस कर लो, यहाँ पे सम इन क्वेश्चंस की फोटो शोटो ले लो, ठीक है। हम ये सारे क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे मैं सब क्वेश्चंस को रख देता हूं स्क्रीन पे पांच सेकंड के लिए, make sure you screenshot them. Next class में इनको डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन था वो, नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस हम लोग करने वाले थे आज की क्लास में, टाइम थोड़ा लंबा हो गया, कोई गल नहीं, ठीक है जी। आप इनको करेंगे, लो मैं थोड़ा स्क्रीन में आ जाता हूं ताकि आपको क्लियर रहे। ये सेकंड क्वेश्चन है, ठीक है। ये थोड़ा थर्ड क्वेश्चन है, तो इन थर्ड क्वेश्चन को करेंगे जी। ऑल राइट, वे शेपर्ड जी बस ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ कर रहा हूं मैं, ऐसा करता नहीं हूं जनरली, ताकि आप प्यारे से बच्चे हो मेरे। तो close packing is maximum in which, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट करते हैं, next is your this copper metal has face centered cubic structure with the unit cell edge length this picturing copper, all right, ये बताएंगे। चलो नेक्स्ट करते हैं ये, चलो पहले इतना तो होमवर्क करो, बहुत सारे क्वेश्चन है यार, ये इतने भी क्वेश्चन हो जाएंगे हमारे लिए बहुत बढ़िया है, ठीक है जी। और करते हैं इसको, इतने कर लोगे, और भी है कम से कम बस पंद्रह क्वेश्चन है, you will do भी डू इट, आराम से हो जाएंगे। चलो तो यस, टेक केयर एवरीवन। और स्टीरियो का टेस्ट था कल मेरा, स्टीरियो का रिवीजन करा दो, कराओ शहबाज जी एक बार वो पहले वाले लेक्चर दे दो, देखो, और फिर हम लोग एक रिवीजन लेक्चर भी रखेंगे स्टीरियो का, क्वेश्चन कराएंगे स्टीरियो के ऊपर, ठीक है। चलो जी, तो session को एंड करते हैं जी ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ। टेक केयर एवरीवन एंड मिलते हैं जल्द, ठीक है। चलो जी, ऑल राइट। और नहीं जी, आप पढ़ते हो, that's the best thing for me, पक्की गल, सच्ची गल, ठीक है शेपर्ड। चलो ऑल राइट then.